Hello everyone, good evening to all of you. और आप सभी लोगों का मैराथन टू में स्वागत करता हूं। और आज आप लोग देख रहे हैं पेपर लेके हम लोग तैयार हैं और पेपर सॉल्व कराएंगे, ठीक है। तो आप लोग लगे रहिएगा, एकदम कंटिन्यूअस आप साथ में रहिएगा, क्योंकि कुछ आप इधर उधर करेंगे तो आपको नुकसान हो सकता है। देखिए यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन जो आपका है ये paper id आपका है TE-110। ये आपका 1st sem में जो आपका पेपर हुआ था उसका, अ, 2022 में 1st sem का जो आपका मार्च या अप्रैल में, अप्रैल में हुआ था, तो वो आपका पेपर है। उसी पेपर का हम लोग सॉल्यूशन करने चल रहे हैं। और ये आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। देखिए ज़रूरी नहीं होता है, कभी-कभी क्या होता है पेपर रिवाइज होता है, मतलब सब क्वेश्चन नहीं, लेकिन 50% क्वेश्चन आपके रिवाइज हो जाते हैं, तो चांसेज हैं। और आज दिन भी आपको पता है, आज मंगलवार है, तो आपको कुछ पता है ना मैं मंगलवार को क्या बोलता हूँ। आपको क्लास में तो पता ही होगा मैं मंगलवार को क्या बोलता था। सेम वही चीज़ यहाँ पे है, देख लीजिएगा। मंगलवार को जो बोला जाता है वो क्या हो जाता है, सही हो जाता है। आप बिल्कुल हल्के में मत लीजिएगा। कह रहा है पहला define the mole fraction of solute. तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सोलूट को डिफाइन करने के लिए बोल रहा है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, पहला लेक्चर आप सॉल्यूशन चैप्टर में जाएंगे तो पहले लेक्चर में आपको मोल फ्रैक्शन के बारे में डिस्कस हो जाएगा। दूसरा आपसे बोल रहा है, क्योंकि सब चीज़ें आपको अगर ये क-, पूरा पेपर कराने में लगूंगा तो कम से कम 3 घंटे लग जाएंगे, कम से कम 3 घंटे नहीं तो 2.5 घंटे लग जाएंगे, पूरा पेपर एक एक क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो हम लोग एक एक जो numerical है numerical पार्ट कर लेते हैं, और जो इम्पोर्टेंट आपका ये है थियरी वाला जो कुछ इम्पोर्टेंट है उसको भी मैं कराता चल रहा हूँ, ठीक है। पहला क्वेश्चन है आपका, पहले में ही है, establish a relation between normality and molarity. Normality and molarity में क्या करना है, रिलेशन बताना है। और दूसरा क्या है आपका numerical है, calculate the normality of the solution containing 6.3 gram of oxalic acid crystal. Crystal का मतलब ऑक्जेलिक एसिड में क्या करिए, इंटू एच टू ओ आप ऐड कर दीजिए, तो वो क्या हो जाएगा, ऑक्जेलिक एसिड क्रिस्टल हो जाएगा। तो उसका मॉलिक्यूलर वेट 126 दिया है, तो आप ऑक्जेलिक एसिड का करेंगे तो उसका कुछ और आएगा और इसका क्या आ जाएगा, इंटू फाइव एच टू इसमें ऐड कर देंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, क्रिस्टल हो जाएगा। तो पहले हम लोग रिलेशन फाइंड करते हैं मोलरिटी और नॉर्मलिटी में, फिर उसके बाद हम लोग आते हैं numerical पे, ठीक है। Relation between Molarity and normality. Normality और मोलरिटी में क्या है, रिलेशन फाइंड करना है हमको। देखिए इसमें सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, मोलरिटी क्या होता है उसके बारे में, फिर नॉर्मलिटी क्या होता है, फिर उसमें रिलेशन क्या आता है उसको मैं बताऊंगा। मोलरिटी क्या होता है, मोलरिटी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, number of moles of solute, number of moles of solute upon क्या हो जाएगा, volume of solution, volume of solution, ठीक है, ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन हो जाएगा। तो नंबर ऑफ मोल्स, अब जैसे आपको नहीं पता है कि नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालेंगे, तो नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए आपको क्या ज़रूरत पड़ती है, वेट पता होना चाहिए आपको, मॉलिक्यूलर वेट पता होना चाहिए, तो वहाँ से हम लोग निकाल लेंगे। तो नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालेंगे, यहाँ पे लिखिए number of moles equals to moles of solute equals to क्या हो जाएगा, weight upon molecular weight, weight upon molecular weight, ठीक है। तो अब यहाँ वेट अपान मॉलिक्यूलर वेट हो गया। अब इसी को क्या करना है, इस वाली वैल्यू को आपको ले जाके यहाँ पे पुट कर देना है। यहाँ पे आप नंबर ऑफ मोल्स की जगह पे ये चीज़ आप पुट कर दीजिए, तो ये क्या आ जाएगा आपका, मोलरिटी इक्वल्स टू, जैसे मैं यहाँ आपको दिखा रहा हूँ करके ऐसे ही आप एग्जाम में करिएगा, तभी आपको अच्छे नंबर मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखिए weight upon molecular weight into volume of solution. मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, आप वॉल्यूम लिख दे रहा हूँ, आप समझ जाएंगे वॉल्यूम, या लिख देता हूँ वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है, ये हो जाएगा। अब इसके बाद हम लोग नॉर्मलिटी का फार्मूला लिख लेते हैं। नॉर्मलिटी क्या होता है, नॉर्मलिटी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, gram equivalent, gram equivalent upon volume of solution, volume of solution. अब ग्राम इक्विवेलेंट आपको नहीं पता है कि क्या होगा, तो अब ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किस में है, इन लीटर में है, ठीक है, ये भी क्या है, इन लीटर में।
in litre, ठीक है। अब यहाँ आपको ग्राम इक्विवेलेंट नहीं पता है तो आप ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे? ग्राम इक्विवेलेंट इक्वल्स टू ये हो जाएगा weight upon equivalent weight, equivalent weight या इक्विवेलेंट वेट को आप बोलते हैं तुल्यांकी भार, ठीक है। तो भार अपान तुल्यांकी भार हो जाएगा। अब आपको तुल्यांकी भार नहीं पता है, ठीक है, इसका कि कितना होगा, तो आप क्या करेंगे, आपको मॉलिक्यूलर वेट निकाल लेना है। मॉलिक्यूलर वेट अपान वैलेंसी होता है, ये इक्विवेलेंट वेट इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंट वेट इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, मॉलिक्यूलर वेट अपान क्या हो जाएगा, वैलेंसी, या आप बोलते हैं एक्स फैक्टर, ठीक है। मॉलिक्यूलर वेट अपान वैलेंसी हो जाएगा। अब ये पूरा वैल्यू देखिए, इक्विवेलेंट वेट की जगह पे हमको यहाँ पुट करना है, ठीक है, ये टोटल वैल्यू, और फिर उसके बाद इक्विवेल ये gram equivalent weight upon equivalent weight की वैल्यू, इसको हमको क्या करना है, इसकी जगह पे पुट करना है। तो मैं पूरा एक साथ में पुट कर रहा हूँ। नॉर्मलिटी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, नॉर्मलिटी इक्वल्स टू ये हो जाएगा आपका ग्राम इक्विवेलेंट, तो वेट हो जाएगा, क्योंकि वेट अपान, अब इक्विवेलेंट वेट की जगह पे हम लोग क्या पुट करेंगे, मॉलिक्यूलर वेट, तो ये weight upon molecular weight into, अब यहाँ देखिए मॉलिक्यूलर वेट अपान वैलेंसी है, तो इसको हम लोग ऊपर ले जाएंगे, तो ये ऊपर क्या आया, वैलेंसी आ गया, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अभी क्या निकाले हैं, ग्राम इक्विवेलेंट अपान ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इससे मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, ये आ गया आपका नॉर्मलिटी। अब देखिए रिलेशन हमको देखना है मोलरिटी और नॉर्मलिटी में क्या चीज़ें आपका सेम मिल रहा है। देखिए यहाँ पे वेट, वेट यहाँ भी मिल रहा है, मॉलिक्यूलर वेट, मॉलिक्यूलर वेट यहाँ भी है, volume of solution, volume of solution in litre लिख लो, इन लीटर। अब क्या आपको डिफरेंट मिल रहा है, वैलेंसी मिल रहा है, तो इसका मतलब ये इतने की जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, टोटल की जगह पे हम लोग लिख सकते हैं मोलरिटी, ठीक है, मोलरिटी लिख सकते हैं, इनटू क्या लिख सकते हैं, वैलेंसी। तो आप डायरेक्ट लिखिएगा normality equals to मोलरिटी इनटू वैलेंसी, ठीक है। ये रिलेशन आया, ये आपका क्या है, डेढ़ नंबर आपको मिलेगा, वन पॉइंट फाइव मार्क्स मिलेंगे इतना करने पे। तो आप ध्यान से देखिए, बिल्कुल आप डरिएगा नहीं कि आपको क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, बस ये ध्यान दीजिएगा कि आपसे पूछा क्या जा रहा है एग्जैक्टली। आप अगर क्वेश्चन समझ जाएंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद इसको जल्दी से नोट कर लीजिए, इसके बाद हम लोग numerical लगाते हैं। जल्दी से नोट करिए इसको। हो गया? अरे हुआ, बोलिए, अरे बोल भी दो, मैराथन चल रहा है, सब लोगों को बोल दीजिए ज्वाइन हो जाएं जितने लोग अभी ज्वाइन नहीं हुए हैं। मिटा रहे हैं इसको, आप पॉज करके लिख सकते हैं इसको, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसी का numerical है। आपसे कह रहा है calculate the normality of the solution containing 6.3 gram of oxalic acid crystal dissolve in 500 ml, ठीक है। तो पेपर आपको देखिए, पेपर मैं यहाँ क्वेश्चन नहीं लिख रहा हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेपर मिल जाएगा, ठीक है। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे, वहाँ पे आपको ये पेपर मिल जाएगा, वहाँ पेपर का लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है इतना ग्राम लिखा है, तो पहले आपसे पूछ रहा है नॉर्मलिटी, तो नॉर्मलिटी पहले इसमें क्वेश्चन नंबर वन का वन ही है, और वन में ये आपको दिया है, ये इतना ग्राम दिया है, तो वेट आपको दिया है सिक्स पॉइंट थ्री ग्राम, ठीक है। और आपको दिया है मॉलिक्यूलर वेट, मॉलिक्यूलर वेट ये देखिए बहुत लोग ध्यान नहीं देंगे, वो अपना दिमाग मत लगाइएगा। यहाँ पे बोला है ऑक्जेलिक एसिड क्रिस्टल, तो ऑक्जेलिक एसिड क्रिस्टल का जो फार्मूला होता है वो होता है सी ओ ओ एच का twice into two H two O into two H two O है, ठीक है। तो चाहे आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो into two H two O, या आप ऐसे भी लिख सकते हो सी ओ एच का twice into two H two O, ठीक है। तो ये होता है ऑक्जेलिक एसिड क्रिस्टल का। आप लोग बस ऑक्जेलिक एसिड का अगर निकालेंगे तो उसका मॉलिक्यूलर वेट कुछ और आएगा, और आप दिमाग लगाएंगे तो आपका आंसर गलत आएगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि ऑक्जेलिक एसिड क्रिस्टल वहाँ बोला है और उसका दे दिया है, मॉलिक्यूलर वेट आपको दिया हुआ है कि मॉलिक्यूलर वेट इसका कितना है 126। तो आप जितना दिया रहेगा उतना ही करिए, उसी के अकॉर्डिंग करिएगा। स्मार्ट मत बनने लगिएगा कि नहीं हमारा तो इतना आ रहा है तो उतना आ रहा है, तो उसी के हिसाब से क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा, 126 आपको दिया है मॉलिक्यूलर वेट। अब यहाँ पे ये आपको दिया है वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, ये दिया है 500 एम एल। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, लीटर में चेंज करेंगे। जब भी आपको एम एल में दिया रहेगा तो लीटर में चेंज करेंगे, क्योंकि हम लोग वॉल्यूम किस में देख रहे हैं, वॉल्यूम लीटर में ही कर रहे हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पहले हम लोग लिखेंगे नॉर्मलिटी इक्वल्स टू फार्मूला, पहले लिख लीजिए, normality equals to gram equivalent upon volume of solution, gram equivalent upon volume of solution in litre, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे, ये निकालेंगे हम लोग वेट अपान, अभी इसके पहले रिलेशन बता रहा था वहाँ भी यही चीज़ लिखा हूँ, वेट अपान इक्विवेलेंट वेट, भार अपान तुल्यांकी भार, वेट अपान इक्विवेलेंट वेट, ये हो जाएगा। और वेट आपको कितना, फिर उसके बाद इक्विवेलेंट वेट आपको निकालना है, क्योंकि इक्विवेलेंट वेट आपको नहीं पता है। इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालेंगे, इक्विवेलेंट वेट इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, molecular weight upon valency, molecular वेट अपान क्या होता है, वैलेंसी। तो इसकी वैलेंसी क्या होती है, जैसे इसको लिखना होता है ना तो ये आप ऐसे लिखते हैं C two O four two minus. तो जब ये आयंस के फॉर्म में होता है तो जो आयंस की आपको oxidation Reduction में बता चुका हूँ, जब भी आयंस के फॉर्म में होगा तो उस पर जो चार्ज लगा होता है वही उसकी वैलेंसी हो जाती है। तो यहाँ पे आपकी वैलेंसी क्या आ जाएगी, ये वैलेंसी इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो अब इसको हम लोग यहाँ पुट कर देते हैं, नॉर्मलिटी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, नॉर्मलिटी इक्वल्स टू ये आपका ग्राम, यहाँ पे पहले इसको पुट करेंगे वेट अपान मॉलिक्यूलर वेट, तो वेट अपान मॉलिक्यूलर वेट क्या है, molecular weight, weight upon molecular weight into यहाँ क्या हो जाएगा, वैलेंसी। ठीक है, अब यहाँ आपको वेट कितना दिया हुआ, सिक्स पॉइंट थ्री ग्राम, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, volume of solution, volume of solution in litre. ठीक है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, वेट आपको कितना दिया है, सिक्स पॉइंट थ्री ग्राम। ठीक है, six point three into six point three gram दिया है ना, इंटू क्या हो जाएगा, वैलेंसी क्या है, टू दिया है, अपान क्या हो जाएगा, मॉलिक्यूलर वेट। देखिए मॉलिक्यूलर वेट यहाँ हम लोग ऑलरेडी वन ट्वेंटी सिक्स दे दिया है, तो आप क्या करेंगे, वन ट्वेंटी सिक्स आप पुट कर दीजिए। यहाँ देखिए वन ट्वेंटी सिक्स दिया है ना, तो यहाँ पे आप क्या करिए, one twenty six into volume कितना दिया है, फाइव हंड्रेड एम एल। देखिए यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन फाइव हंड्रेड M L दिया है, तो इसको आप लीटर में चेंज करेंगे तो क्या करेंगे, वन थाउजेंड से आप डिवाइड कर दीजिए, तो ये चला जाएगा ऊपर, तो इसको आपका आ जाएगा six, six point three into two into one thousand upon one twenty six into five hundred. ठीक है, तो इसको सॉल्व करोगे तो ये दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन हो जाएगा। और यहाँ देखिए पॉइंट सिक्स थ्री है ना, इसको सॉल्व करोगे सिक्सटी थ्री टू जा, ये क्या आ जाएगा, इसको करोगे तो ये क्या आ जाएगा, टू टाइम्स जाएगा, लेकिन यहाँ पे पॉइंट ये आ जाएगा वन अपान टेन। ठीक है, तो टू टाइम्स है तो इसका मतलब ये ट्वेंटी हो जाएगा यहाँ पे। और फिर उसके बाद इससे डिवाइड करोगे फोर है तो ये आ जाएगा पॉइंट टू, पॉइंट टू आ जाएगा। अब ये आप लिखिएगा नॉर्मलिटी इक्वल्स टू, और यूनिट बिल्कुल गलत मत लिखिएगा, Normality equals to point two हो जाएगा, ठीक है। पॉइंट टू ग्राम इक्विवेलेंट आ जाएगा, या आप बोल सकते हो ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर, या फिर आप बोल सकते हो पॉइंट टू एन लिख सकते हो। तो इसको हम लोग पॉइंट टू एन भी लिख सकते हैं। अब ये नहीं, एक चीज़ गल, गलती मत करिएगा, यहाँ भी एन लिख के और यहाँ पॉइंट टू एन, तो एन एन कैंसिल हो जाएगा, ऐसा मत करिएगा। आपको क्या करना है, नॉर्मलिटी लिखना है, नॉर्मलिटी के बाद पॉइंट टू एन लिखिए, या इसी को आप लिख सकते हो point two gram equivalent per litre, per litre, या आप ग्राम पर लीटर भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका पहला सॉल्व हो गया है। इसको जल्दी से नोट कर लीजिए, बहुत जल्दी से नोट करिए। हो गया। इसको आप वीडियो पॉज करके आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये नहीं है कि साथ ही साथ, कोई दिक्कत नहीं है, आप साथ में भी अगर नोट कर रहे हैं तो बस आवाज़ मेरी सुनते रहिए, कान में आवाज़ जानी चाहिए कि सर क्या बोल रहे हैं। उससे क्या होता है, जब आप एग्ज़ाम में लिखने बैठते हैं तो आपको ध्यान आता है कि इस जगह पे सर ने ऐसा कुछ बोला था, कि जैसे यहाँ पे ये दिया हुआ है कार, ये C two A C two H four, ठीक है, सी टू ओ फोर, ठीक है, सी टू ओ फोर के केस में टू माइनस यहाँ दिया है, ठीक है। तब के केस में क्या हो जाएगा, आपको ये याद रहेगा कि कार्बोक्सिलिक एसिड के केस में हमने वैलेंसी जो बताई थी, वो सर ने जो वैलेंसी बताई थी वो टू होती है। बहुत लोगों को वैलेंसी नहीं पता रहेगा और वो सोचते रहेंगे इसमें क्या होगा, इसमें क्या होगा, तो वहाँ दिमाग आपका काम करना बंद हो जाएगा। तो उस जगह पे, और देखिए दिमाग काम करना बंद नहीं करेगा, आज कुछ ऐसा शब्द नहीं बोलूँगा क्योंकि आज मंगलवार है, आपको कुछ पता है, बहुत चीज़ें आप लोग क्लास में देख चुके होंगे कि मंगलवार को जो कुछ बोला जाता है लगभग लगभग 99.99 सही ही होता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं पेपर इसीलिए आज करा रहा हूँ, आज 26 तारीख को इसीलिए करा रहा हूँ, मैं कल भी करा सकता था, लेकिन कल महादेव भी अपना रौद्र रूप धारण कर लिए थे, बरसात पे बरस, महादेव हो सकता है गुस्सा हो गए हों, तो इंद्र भगवान भी कहे ठीक है बस करिए, मैं थोड़ा सा माहौल बना दे रहा हूँ, तो बारिश बहुत तेज़ हो रही थी तो उसकी वजह से भी रुक गया, नहीं हुआ। और जो आपको साल्ट हाइड्रोलिसिस कराने वाला था वो आपके सिलेबस में नहीं है, इसीलिए उसको नहीं कराया हूँ मैं। अभी सिलेबस देखा हूँ तो सिलेबस में नहीं है, तो सिलेबस में नहीं है, आपको फर्जी आपको टाइम वेस्ट नहीं कराना चाहता हूँ, क्योंकि एग्ज़ाम का टाइम चल रहा है, एग्ज़ाम के टाइम में आप डीमोटिवेट ना होइए किसी चीज़ से, तो इसीलिए मैं उसको नहीं कराया हूँ। उसको बाद में कराऊँगा जब आपका jeemains वाला स्टार्ट करूँगा तब।
ठीक है, ये नोट हो गया है, इसको मिटाएं। ये ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल अपना दिमाग इस पे मत लगाइएगा। 126 दिया है तो आप 126 ही पुट करिएगा, और 126 इसका होता है, चाहे इसको आप सॉल्व करके देख लीजिएगा, वैल्यू जो आएगी 126 ही आएगी। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है define the oxidation and reduction, what is difference between oxidation number and valency. आप इसके लिए आप oxidation की फर्स्ट लेक्चर में जाओगे, वहाँ पे आपको oxidation Reduction में डिफिनीशन मिल जाएगा। नहीं ऐसे मैं बता दे रहा हूँ कि oxidation क्या होता है। ऑक्सीजन का जुड़ना या हाइड्रोजन का निकलना oxidation होता है, और हाइड्रोजन का जुड़ना ऑक्सीजन का निकलना ये क्या होता है, ये आपका Reduction होता है। या आप बोल सकते हो loss of electron, loss of electron में oxidation होता है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन में Reduction होता है। बस इतना आपको लिखना है। फिर उसके बाद आपको डिफरेंस लिखना है, तो वो मैं आपको पहले ही लेक्चर में oxidation Reduction के पहले ही लेक्चर में आपको बताया हूँ, ये चीज़ आप देख लीजिएगा। इसके बाद आता है balance the following equation by oxidation method. Oxidation method से आपको क्या करना है, कोई भी रिएक्शन है उसको बैलेंस करना है। तो दो रिएक्शन है हमारे पास, एक है पहला Z N plus, balance the reaction by oxidation method. Oxidation method से क्या करना है, बैलेंस करना है। तो यहाँ पे आपको दिया है Z N plus H N O three, Z N plus H N O three, ये क्या हुआ, Z N two plus plus N O two plus H two O. ठीक है, तो अगर देखिए किसी किसी क्वेश्चन में यहाँ एच प्लस दिया रहता है, इसी क्वेश्चन में जैसे यहाँ अब बुक इसमें नहीं दिया हुआ है तो हम लोग नहीं लिख रहे हैं, एच प्लस यहाँ दिया रहता है, तो एच प्लस और एच टू ओ से आप आपसे कोई मतलब नहीं है, वो लास्ट में जाके बैलेंस हो जाएगा। जब हम लोग ऑक्सीजन को बैलेंस करेंगे और एच टू ओ को बैलेंस करेंगे, हाइड्रोजन को बैलेंस करेंगे तो अपने आप बैलेंस हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ आपको क्या करना है, oxidation मेथड में आपको क्या करना होता है, पहले आपको देखना रहता है कितना oxidation हो रहा है, सबकी oxidation नंबर देख लीजिए कि किसमें कितना आ रहा है। तो यहाँ पे देख रहे हैं, तो यहाँ पे जेड एन की क्या हो जाएगी, जीरो, यहाँ पे क्या है प्लस टू। ठीक है, यहाँ जेड एन की जीरो आ गई है और दूसरा क्या है प्लस टू है। फिर अगर मान लीजिए इसका इसका देख रहे हैं एच एन ओ थ्री का, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन का टू माइनस है, टू थ्री जा सिक्स, और ये प्लस हो गया तो इसका मतलब यहाँ प्लस फाइव है। प्लस फाइव से आपका क्या आ रहा है, यहाँ प्लस फाइव है, यहाँ पे क्या हो जाएगा एन ओ टू, इसका मतलब यहाँ प्लस फोर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या हो रहा है, Reduction हो रहा है, और ये क्या हो रहा है, oxidation हो रहा है, ये oxidation हो रहा है और दूसरा क्या हो रहा है, Reduction हो रहा है, ठीक है। तो इन दोनों में देखना है कितने का इंक्रीमेंट हो रहा है या चेंज इन oxidation कितना हो रहा है, ठीक है। तो वही हमको क्या करना है, जितने का चेंज हो रहा होगा, चेंज इन oxidation का मतलब oxidation में कितने का चेंज आ रहा है, यहाँ देख रहे हैं टू का चेंज आ रहा है, तो change in oxidation, change in oxidation कितना आ रहा है, टू आ रहा है, ठीक है। और इसमें क्या आ रहा है, चेंज इन Reduction कितना आ रहा है, ये कितना आ रहा है, वन आ रहा है, ठीक है। तो हमको कुछ नहीं करना है, जो ये change in oxidation change in reduction में आ रहा है, इन्हीं के जैसे इनका जो नंबर जितना चेंज आ रहा है उसी का रिवर्स, जैसे इसका चेंज जितना आ रहा है oxidation वाला उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए Reduction वाले वैल्यू में या Reduction वाले रिएक्शन में, और इसका जो चेंज आ रहा है उसका मल्टीप्लाई कर दीजिए oxidation वाले में। तो ये करना है आपको, ठीक है। चाहे आप ऐसे लिख सकते हैं oxidation मल्टीप्लाई, अब देखो oxidation में कित Reduction वाले में कितना हो रहा है वन का, तो मल्टीप्लाई बाय वन कर दो, और जिसमें Reduction हो रहा है उसमें मल्टीप्लाई कितने का कर दीजिए, टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करके इसको ऐड कर दे रहे हैं। मल्टीप्लाई करिए, देखिए यहाँ पे वन से oxidation वाले में वन से, तो यहाँ जेड एन हो गया प्लस इस वाले, आप ऐसे पूरा रिएक्शन एक बार लिखिए, जेड एन, जेड एन से क्या हो रहा है, जेड एन टू प्लस, ठीक है। और इस वाले में क्या हो रहा है, यहाँ पे टू से है two H N O three, ये क्या बना रहा है, टू एन ओ टू, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए बैलेंस है, ऑक्सीजन पहले देख लीजिए बैलेंस है कि नहीं, और यहाँ पे हम लोग इधर ही ऐड कर दे रहे हैं, एच टू ओ ऐड कर दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एच टू ओ यहाँ पहले लिखा हुआ वही हम लोग लिख दिए हैं। अब यहाँ देख लो ऑक्सीजन कितना है, टू थ्री जा सिक्स है, टू टू जा फोर है। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर दें, टू ऑक्सी टू से अगर मल्टीप्लाई कर दें एच टू ओ में, या एक एच टू ओ और ऐड, ऐड कर दें तो ये बैलेंस हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं टू कर दे रहा हूँ, टू एच टू ओ हो गया। अब यहाँ देखो टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर और टू सिक्स हो गया। अब ये ऑक्सीजन बैलेंस है। हाइड्रोजन देख लो, यहाँ टू है, यहाँ पे कितने हैं, फोर हैं। तो आप क्या करिए, इधर क्या करिए, टू एच प्लस क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए, ठीक है, ऐड हो गया। टू एच प्लस यहाँ भी है, अब इसको ऐड कर देंगे। देखिए ये रिएक्शन पहले से ही, आयन पहले से बैलेंस हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है जो हम लोगों ने क्या कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लिया है। टू प्लस इधर है, टू प्लस इधर हो गया है। ऑक्सीजन बैलेंस है, नाइट्रोजन देख लो, नाइट्रोजन ए, दो है यहाँ पे, दो नाइट्रोजन हो गया, जिंक एक है, जिंक एक है, ऑक्सीजन हमने चेक कर लिया है। अब इसको ऐड कर दीजिए, जब ऐड कर देंगे ये रिएक्शन बैलेंस हो जाएगा। Z N plus two H N O three plus two H plus, ये बनेगा two N O two plus two H two O. तो इससे आपको क्या लग रहा है, बिल्कुल इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको कि इसमें आपको दिक्कत हो, ठीक है। इसमें छूट गया, ये टू एच टू ओ छूट गया है, अच्छा है तो two N O two, two H two O हो गया, ठीक है। और ये जेड एन छूट गया इधर, जेड एन टू प्लस, या आप इसको पहले जेड एन टू प्लस लिख लीजिए, फिर उसके बाद टू एच टू ओ, क्योंकि दोनों रिएक्शन को ऐड करना है ना। तो इधर हमने क्या किया, जेड एन लिखा, two H N O three लिखा, टू एच प्लस लिखा, तो इधर भी क्या हो जाएगा, चाहे जेड एन पहले लिख लो या two N O two plus Z N two plus plus two H two O, इसको लिख लिया, ये रिएक्शन हमारा बैलेंस हो गया है। ऐसे ही क्या होगा, दूसरी रिएक्शन, दो रिएक्शन आई थी तो कुछ किसी एक को करना था, दोनों में से किसी एक को करना था, आपको उसमें दे दिया है आर करके, चाहे आप इस पहले वाले को कर दीजिए या दूसरे वाले को करना है, और दूसरे वाले के में लिख दिया है इन एसिडिक मीडियम, तो अगर आपको नहीं भी लिखा रहेगा तब भी आप एसिडिक मीडियम में करेंगे। अगर आपको लिख देता है बेसिक मीडियम में तब आप बेसिक में करिएगा, अगर नहीं लिखा है कि एसिडिक मीडियम में तो आप हमेशा एसिडिक मीडियम में करिएगा, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए, इसके बाद नेक्स्ट इसी का हम, हम लोग कर लेते हैं। ये समझ में आया ना? देखिए बिल्कुल डरने की कोई दिक्कत नहीं है, एकदम अच्छे से आपको समझ में आना चाहिए। और मैं आपके लिए ही आया हूँ, किसी और के लिए नहीं आया हूँ। आप इसको बढ़िया से मेहनत करिए और नोट कर लीजिए जल्दी से।
हो गया। यहाँ पे देखिए आपको दिया हुआ है C R two O seven, C R two O seven two minus plus F E two plus, ये क्या है C R three plus plus F E three plus plus H two O. बोल रहा है आपको एसिडिक मीडियम है, in acidic medium, in acidic medium, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन में आपको भी oxidation, पहला नंबर oxidation नंबर सबका देख लो कि क्रोमी जो आपके ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को छोड़ के जो भी एटम है उनका oxidation नंबर देख लो, oxidation किसका कितना आ रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ओ कितना है, सेवन है, तो यहाँ पे सेवन टू जा फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन माइनस टू करेंगे तो ये ट्वेल्व आएगा और ट्वेल्व में टू से डिवाइड करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। तो इसका क्रोमियम का ये क्या आया, प्लस सिक्स। यहाँ पे क्या आ रहा है, प्लस थ्री, क्रोमियम यहाँ प्लस थ्री आ रहा है ना। फिर इसके बाद यहाँ पे ये एफ ई का क्या है, प्लस टू है, यहाँ कितना आ रहा है, प्लस थ्री। तो इसका मतलब क्या है, ये वाला क्या हो रहा है, oxidation ये हो रहा है, और ये वाला क्या हो रहा है, ये Reduction हो रहा है। क्रोमियम वाला क्या हो रहा है, ये Reduction हो रहा है। इसमें क्या हो रहा है, oxidation हो रहा है। बट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्रोमियम टू है, यहाँ क्रोमियम सिंगल है, तो यहाँ पे अगर आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये सिक्स का डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। यहाँ देखिए, जैसे यहाँ क्रोमियम टू है, यहाँ सिंगल क्रोमियम है, तो पहले इसको हम लोग आइटम को बैलेंस करके तब लिख रहे हैं। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, C R two O seven two minus, ये क्या हो जाएगा, two C R three plus, ठीक है। अब यहाँ पे चेंज इन oxidation या चेंज इन Reduction लिखेंगे, चेंज इन Reduction कितना हो जाएगा, यहाँ कितना आ रहा था, सिक्स से प्लस थ्री आ रहा है, इसका मतलब Reduction हुआ, तो ये क्या आ जाएगा, ये चेंज इन Reduction थ्री टू जा, क्योंकि टू से हमने मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। यहाँ पे देखिए कितना चेंज था, सिक्स, सिक्स में से थ्री घटाओगे ये क्या आ जाएगा, थ्री आएगा ना। और फिर उसके बाद अगर यहाँ टू से हम मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं तो थ्री टू जा क्या आया, सिक्स आ गया। चेंज इन Reduction में क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। और चेंज इन oxidation में क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। Change in oxidation equals to क्या हो जाएगा, वन। ठीक है, तो मैं आपको क्या बताया था, oxidation वाले का मल्टीप्लाई Reduction वाले इसमें लिखना है एटम में, और Reduction वाले में क्या करना है, oxidation वाले वैल्यू चेंज जो आया है उससे मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ एक बार लिख दे रहा हूँ, oxidation मल्टीप्लाई बाई बाई सिक्स हो जाएगा, क्योंकि इसमें वन है तो इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, और Reduction वाले का क्या हो जाएगा, Reduction इनटू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान दीजिए, oxidation वाली जो यहाँ पे वैल्यू है, ये आप बोल सकते हो रिएक्शन है जिसमें oxidation हो रहा है उसमें क्या करना है, सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, और जिसमें Reduction हो रहा है उसमें किससे मल्टीप्लाई करना है, वन से मल्टीप्लाई करना है। तो यही हम लोग लिख के ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख लीजिए C R two O seven, ये क्या आया है, सी आर थ्री प्लस आया है, और दूसरा क्या है, six F E two plus, ये क्या हो जाएगा, six F E three plus. ठीक है, अब यहाँ पे देख लीजिए ऑक्सीजन, और यहाँ पे इस वाले में हमारा क्या हो जाएगा, एच टू ओ ऐड कर दीजिए। अब एच टू ओ कितना हो जाएगा, कितना ऐड करना है ये कौन डिसाइड करेगा। देखिए यहाँ पे कितना सेवन है, यहाँ पे सिक्स है। ठीक है, चाहे आप क्या करिए seven H two O direct multiply seven से कर दीजिए या six H two O add कर दीजिए, कुछ भी आप कर सकते हैं, दोनों कर सकते हैं। तो आप क्या करिए, यहाँ पे चाहे सेवन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा seven, seven H two O, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब सेवन फोर्टीन हो गया, यहाँ पे एच प्लस कितना है, एच प्लस अभी कमी है, तो यहाँ पे क्या करेंगे प्लस फोर्टीन एच प्लस कर दीजिए। ठीक है, अब इसी को दोनों रिएक्शन को आप ऐड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो आप क्या लिखिए, C R two O seven plus six F E two plus plus fourteen H plus, यहाँ पे टू सी आर थ्री है, प्लस ये कितना हो जाएगा, Two C R three plus plus six F E three plus plus यहाँ पे हो जाएगा सेवन एच टू ओ। ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं ना कितना, यहाँ सेवन एच टू ओ हो गया, तो यहाँ पे हम लोग क्या किए, फोर्टीन एच प्लस ऐड कर दिए हैं। ठीक है, अब इसको आप बैलेंस कर दीजिए, यहाँ पे टू माइनस छूट गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि कितना हो जाएगा, यहाँ फोर्टीन में से टू, या आप इस वाले में यहाँ देखिए कितने एच प्लस हैं वो देख लीजिए, बाकी आप सब कुछ जान जाएंगे। यहाँ क्रोमियम टू है, यहाँ टू क्रोमियम है, बैलेंस है, सिक्स एफ ई है, six F E balance, H plus कितना है यहाँ फोर्टीन है, यहाँ पे फोर्टीन हो गया। ऑक्सीजन चेक कर लो सेवन है, यहाँ पे क्या हो गया सेवन, ये बैलेंस। फिर उसके बाद आप देख लीजिए प्लस चार्ज बैलेंस है कि नहीं बैलेंस है, तो यहाँ फोर्टीन एच प्लस है तो फोर्टीन ये हो गया और ये छः दूनी बारह कितना हुआ, ये ट्वेंटी सिक्स हुआ और माइनस टू हो जाएगा तो ये ट्वेंटी फोर आ गया। यहाँ पे क्या हुआ टू थ्री जा सिक्स हो गया और छः थ्री का अट्ठारह, अट्ठारह और छः कितना होता है चौबीस होता है, तो चौबीस चौबीस आपका बैलेंस है। तो ये रिएक्शन आपका बैलेंस रिएक्शन हो गया है। इसको नोट कर लीजिए जल्दी से, बहुत तेज़ी से नोट करिए। ये आपका क्वेश्चन नंबर वन का बी था, ये वन का बी है, नोट हो गया है, मिटाएं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है इक्विलिब्रियम से, केमिकल इक्विलिब्रियम से है। पहले तो पूछ रहा है what are reversible and irreversible reaction, explain with example. फिर दूसरा कह रहा है स्टेट the Le Chatelier principle, और तीसरा कह रहा है the concentration of numerical दिया है। तो पहला यहाँ से रिवर्सिबल इरिवर्सिबल मैं आपको बता दिया हूँ कि रिवर्सिबल क्या होता है, दोनों डायरेक्शन में होता है। इरिवर्सिबल क्या होता है, सिंगल डायरेक्शन में होता है। और रिवर्सिबल दोनों साइड से हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। इक्विलिब्रियम रिवर्सिबल में क्या होता है, इक्विलिब्रियम को प्राप्त करता है, और इरिवर्सिबल क्या होता है, इक्विलिब्रियम को फॉर्म नहीं करता है। क्योंकि और उसमें जैसे आप कोई आप दुकान पे जाते हैं ना, तो आप क्या करते हैं, वेट जो आपका तुला मशीन होती है, ये नहीं जो इलेक्ट्रिक वाला आया उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो तुला मशीन होता है तो उसमें देखते हैं जब तक आप वेट करते रहते हैं जब तक आपका वेट कंप्लीट नहीं हो जाता या एकदम इक्वल नहीं हो जाता कि हाँ आप जैसे सब्जी की दुकान पे गए हैं तो आप बोलते हैं भैया सब्जी थोड़ा कम अभी कम है थोड़ा और रखिए, या जो भी आप ख़रीद रहे हैं सब्जी में आलू हो गया, प्याज हो गया, कुछ भी हो गया, तो उसमें जो आप ख़रीद रहे हैं तो उसका जब तक इक्वल इक्विलिब्रियम में नहीं आ जाता तब तक आप कहते हैं भैया थोड़ा और करिए रखिए ना, ऐसे बोलते हैं ना। तो यहाँ पे सेम ऐसे ही है। और ली चैटेलियर प्रिंसिपल में क्या कहता है, और एग्जाम्पल आप ऐसे देख लीजिए, रिवर्सिबल क्या क्या हो जाएगा, रिवर्सिबल वाले का आप देखेंगे क्या नाम है, पानी है उसको आप फ्रिज में रखिए, बर्फ़ बन जाएगा, फिर उसके बाद उसी बर्फ़ को आप ला के धूप में रख दीजिए, फिर से पानी बन जाएगा। तो ये क्या हो गया, रिवर्सिबल प्रोसेस। और इरिवर्सिबल में क्या हो गया, जैसे आप कोई रिएक्शन लिख लीजिए C plus O two, C O two, या आप ऐसे दैनिक जीवन में आप ऐसे देख लीजिए, चावल बना लीजिए, पानी मिलाए, चावल मिलाए और उस पर गैस पे रख दिए, हीट किए, पका हुआ चावल मिल गया, फिर उस पके हुए चावल को आप कच्चे चावल में नहीं परिवर्तित कर पाओगे। तो इसीलिए आपको क्या करना है, उस जो आपका ये रिवर्सिबल इरिवर्सिबल रिएक्शन है, तो अगर मान लीजिए आप स्मार्ट बनने लग गए कि हम नहीं, हम करके ही मानेंगे, आप क्या करेंगे, धूप में रखेंगे, धूप में रखेंगे तो जो आप सिंपल चावल ऐसे रहता है, ऐसे चावल रहता है तो उसको लकवा मार देगा, जब सुखवाएंगे तो ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, करके ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है, तो उसको लकवा लग जाएगा। इसके बाद हम लोग आते हैं ली चैटेलियर प्रिंसिपल। और ली चैटेलियर प्रिंसिपल क्या कहता है, जो आपसे बोला जाए, जो आपसे बोला जाएगा उसका आप उल्टा करिए, कि मतलब अगर हम लोग रिएक्टेंट में कुछ मिलाते हैं तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन प्रोडक्ट में चेंज होगा, या जैसे रिएक्टेंट में हमने क्या किया, कंसंट्रेशन बढ़ा दिया, तो वो रिएक्शन किधर जाएगी, प्रोडक्ट की तरफ। और प्रोडक्ट में अगर हम लोग कंसंट्रेशन बढ़ा दिए तो वो क्या आ जाएगा, रिएक्टेंट की तरफ। यही सेम आपको क्या करना है, प्रेशर के लिए भी करना है और टेम्परेचर के लिए भी, और कंसंट्रेशन के लिए तो मैं बता ही दिया हूँ। तो ये आपका आपको उसमें इक्विलिब्रियम वाले चैप्टर में मैं बताया हूँ अच्छे से, वहाँ पे जाके देख लीजिएगा। Numerical पार्ट आ जाइए, कह रहा था concentration the concentration equilibrium K C, concentration equilibrium constant K C for the reaction N two plus three H two. ये क्वेश्चन नंबर टू का ए दिया है, N two plus three H two, ये क्या आ गया टू एन एच थ्री।
ठीक है। और मैं बार बार आपसे कहता हूँ ये N two plus three H two, ये समझ लो ब्रह्मांड का सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। इक्विलिब्रियम चैप्टर से सबसे ज़्यादा यही यूज होता है आपका। देख लीजिए आप किसी भी पेपर में उठा के देखिए, अगर ये नहीं आया हो तो बताइएगा, किसी भी पेपर में आप देख लीजिए उठा के, कम से कम एक बार तो आया ही आया है। तो यहाँ पे भी आपके पेपर में आने के चांसेज हैं। यहाँ कह रहा है के सी की वैल्यू दिया हुआ है, के सी दिया है आपको पॉइंट फोर दिया है, पॉइंट फाइव दिया है, ठीक है। और आपको टेम्परेचर दिया है T equal to forty degree centigrade, ठीक है। तो जितना आपको दिया रहेगा क्वेश्चन में दिया है आप देख लीजिएगा। कभी कभी क्या दे देता है इसमें क्वेश्चन में फोर हंड्रेड दे दिया है, फोर हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, और हिंदी वाले पोर्शन में देखेंगे आप फोर्टी डिग्री दिया है। तो वो चीज़ आप पहले कंफर्म कर लीजिएगा टीचर से कि सर इसमें होना क्या चाहिए। तब तक आप दूसरा क्वेश्चन कर दीजिए और वहाँ पे आपके यहाँ जो गाड़ी लगे हुए हैं उनसे बोल दीजिए कि सर इसमें क्या होना चाहिए। अगर करेक्शन होगा तो बताया जाएगा कि यहाँ पे फोर्टी नहीं फोर हंड्रेड होना चाहिए, तो वो आप पूछ लीजिएगा। नहीं फिर वो क्वेश्चन पे आपको, आप मान लीजिए फोर्टी के हिसाब से कर दिए हैं और वहाँ आंसर जो आया है वो फोर हंड्रेड के हिसाब से आया है, तो आपका फिर गलत हो जाएगा। तो आप उसको कंफर्म कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे ये दिया है तो इसको आप क्या करेंगे, दो सौ तिहत्तर ऐड कर दीजिए, प्लस फोर्टी हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा थ्री वन, और ये आपका आया थ्री, ये आपका केल्विन तीन सौ तेरह केल्विन आ गया। अब आपको फार्मूला पता है, देखिए यहाँ से हम लोग पहले क्या निकालेंगे, डेल्टा एन जी। तो डेल्टा एन जी निकालने का तरीका आपको क्या बताया था, number of moles of gaseous product, ये सब गैसियस फॉर्म में है। Number of moles of gaseous product, तो मोल्स ये क्या है, टू है, minus number of moles of gaseous reactant, तो रिएक्टेंट में थ्री और ये वन, जहाँ कुछ नहीं लिखा होगा वहाँ वन हो जाएगा। तो यहाँ two minus four equals to minus two, ठीक है। अब यहाँ आप फार्मूला लिखिए K P equals to K C into R T की पावर डेल्टा एन जी। तो आपको के पी निकालना है ना, के पी निकालना है, क्या निकालना है, के पी निकालना है। के पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, के सी की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव दिया है इंटू आर टी की वैल्यू क्या है, आर की वैल्यू आपको दिया हुआ है zero point zero eight two, R equals to आपको दिया है जीरो पॉइंट जीरो एट टू दिया है आपको, टू ही दिया है। जितना आपको दिया रहेगा वही पुट करिएगा, नहीं वैल्यू इधर उधर आने लगती है तो आप फिर परेशान हो जाएंगे। यहाँ पे क्या हो जाएगा zero point zero eight two into three hundred thirteen, और ये पावर में क्या दिया है आपका, माइनस टू आ जाएगा पावर में। तो आप क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, K P equals to point five into इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपकी वैल्यू जो आएगी वो आ जाएगी आप देखेंगे जैसे ये अपान में आ जाएगा ना, स्क्वायर है इसका, तो ये अपान में कर दीजिए, तो ये जीरो पॉइंट सॉल्व करेंगे तो ये आपका आ जाएगा छः सौ अट्ठावन। इसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व करेंगे तो ये आप पहले इसको ऐसे लिख लीजिए, zero point zero eight two into three one three का स्क्वायर है, ठीक है। तो ये आपका क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव अपान छः सौ अट्ठावन पॉइंट छः सौ अट्ठावन point seven four seven four इतना आ गया। फिर इसके बाद इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये के पी की वैल्यू जो आएगी ये आ जाएगी आपकी zero point zero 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 point zero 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 seven five आएगा, ठीक है। और आप इसकी यूनिट क्या लिखेंगे, तो यूनिट निकालने का तरीका मैं बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे यूनिट गड़बड़ मत करिएगा, केपी की यूनिट कैसे निकालेंगे, यहाँ पे आप निकालिए प्रेशर, पार्शियल प्रेशर आप एन एच थ्री का square upon partial pressure of N two into partial pressure of S two का क्यूब। तो प्रेशर का क्या होता है, एटीएम होता है, तो यहाँ प्रेशर का एटीएम, एटीएम का square upon ATM into ATM का क्यूब। तो यहाँ एटीएम स्क्वायर निकल जाएगा। तो यहाँ पे या आप डायरेक्ट लिख सकते हो एटीएम के पावर माइनस टू, जो आपका वहाँ कंसंट केसी का निकालते थे तो मोल पर लीटर के पावर डेल्टा एन जी होता था, यहाँ पे क्या हो जाएगा एटीएम के पावर डेल्टा एन जी। तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो, नहीं ऐसे निकाल भी सकते हो। तो ये क्या हो जाएगा एटीएम के पावर माइनस टू, ठीक है, ये इसकी यूनिट हो जाएगी। तो यहाँ पे आप लिखिएगा एटीएम के पावर माइनस टू, ये आपकी वैल्यू आई है। इसको नोट कर लीजिए जल्दी से। हो गया।
इसके बाद दूसरे का भी है, दूसरे के बी में पूछ रहा है, पहले कह रहा है डिफाइन द पीएच वैल्यू। तो पीएच वैल्यू अभी जस्ट ही इसके पहले कराया हूँ, आप आयनिक इक्विलिब्रियम में जाके देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएगा पीएच वैल्यू। और determine the pH value by potentiometric method R O R electrometric method. तो मैं आपको इलेक्ट्रोमेट्रिक मेथड पढ़ाया हूँ, वहाँ पे जाके आप देख लीजिएगा, या इससे रिलेटेड जो इस पेपर से रिलेटेड जितने भी लिंक होंगे मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि यहाँ से ये चीज़ आपको मिल जाएगा, यहाँ से ये चीज़ मिल जाएगा। फिर उसके बाद numerical आता है, calculate the pH value of the following. PH value निकालना है आपको, ये क्वेश्चन नंबर टू का भी है। तो यहाँ पे देखिए पीएच निकालना आपको दिया हुआ है zero point zero zero one M S C L, ठीक है। और दूसरा क्या दिया है, zero point zero zero one N S C L, N N A O H दिया है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो यहाँ पे एन दिया है, यहाँ एम दिया है, तो एम दिया रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, एन दिया है तो उसको पहले आप मोलरिटी में चेंज करिए। अभी आपको रिलेशन बताया हूँ सबसे पहले क्वेश्चन में, मोलरिटी और नॉर्मलिटी में रिलेशन क्या होता है, normality equals to molarity into valency होता है। तो यहाँ भी हम लोग क्या करेंगे, वैलेंसी, अब यहाँ पे वैलेंसी आपका वन आ जाएगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा आपके आंसर पे। पहले इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो इसको क्या लिख सकते हो, टेन के पावर माइनस थ्री लिख सकते हो। तो एच प्लस इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, टेन के पावर माइनस थ्री दिया है, तो हम लोग पी एच इक्वल्स टू क्या लिखेंगे, P H equals to minus of log H plus. तो ये वैल्यू पुट करेंगे minus of log H plus की वैल्यू टेन के पावर माइनस थ्री, तो ये क्या हो जाएगा, एम के power N, N log M, तो ये plus three log ten, log ten की वैल्यू वन होती है तो ये थ्री हो जाएगा। पी एच इक्वल्स टू क्या आया, थ्री आया। इसका आ जाइए देख लेते हैं। यहाँ पे पहले देखिए इसको नॉर्मलिटी को मोलरिटी में चेंज करना है, तो नॉर्मलिटी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, मोलरिटी इनटू वैलेंसी। अब यहाँ वैलेंसी क्या हो जाएगा, एन ए ओ एच को क्या लिख सकते हो, N plus N A plus plus O H minus. तो मैं आपको oxidation Reduction में बता चुका हूँ कि जो आयंस के फॉर्म में जब होते हैं तो उस पर जो चार्ज लगा होता है वही उसकी वैलेंसी हो जाती है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसकी वैलेंसी क्या है, प्लस वन। तो मोलरिटी, मोलरिटी चेंज निकालना है ना आपको, नॉर्मलिटी दिया हुआ है, तो मोलरिटी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, नॉर्मलिटी अपान वैलेंसी, तो नॉर्मलिटी अपान वैलेंसी क्या हो जाएगा, वैलेंसी। अब नॉर्मलिटी आपको दिया है zero point zero zero one दिया है, अपान ये वैलेंसी कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो इसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, zero point zero zero one M आ जाएगा ये। अब आप निकाल लीजिए इसको, टेन के पावर माइनस थ्री लिखेंगे, ये क्या आया है, एच ओ एच माइनस आया है, O H minus equals to ten के पावर माइनस थ्री, यहाँ ओ एच है ना, तो O H minus equals to ten के पावर माइनस थ्री। अब हम लोग क्या करेंगे, पी ओ एच निकालेंगे, तो P O H equals to minus of log O H minus आया, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस ऑफ लॉग टेन के पावर माइनस थ्री, तो ये माइनस ऑफ लॉग ये एम के पावर एन हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस थ्री, ये पी ओ एच आया है। और आपको पता है P H plus P O H equals to क्या होता है, फोर्टीन होता है। तो पी एच इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, फोर्टीन माइनस थ्री हो जाएगा, तो ये पी एच इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, इलेवन। इसको जल्दी से नोट कर लीजिए, हो गया। इसके बाद आपको कह रहा है functional group, how will you detect the presence of C O, C O H, C H O and O H group. फिर उसके बाद बोल रहा है write the Lucas test to distinguish primary, secondary and tertiary alcohol. तो primary, tertiary, second, tertiary, secondary alcohol पहचानने का तरीका मैं ऐसे आपको बता दे रहा हूँ। बाकी आप जिसको अगर नहीं आता है तो वो क्या करेगा, फर्स्ट लेक्चर में आप चले जाएंगे तो आपको वहाँ मिल जाएगा। फर्स्ट लेक्चर में आपको ये मिलेगा कि लूकस टेस्ट और Victor Mayer test में डिफरेंस क्या होता है, लूकस टेस्ट क्या है और Victor Mayer test क्या है। और सेकंड लेक्चर में फर्स्ट, मतलब इस चैनल पे आप फर्स्ट लेक्चर वही पाएंगे और बहुत ही शानदार तरीके से आपको बताया गया है, आप देख लीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। एक कहानी के थ्रू मैं बताया हूँ आपको, तो आप जो लोग पढ़े हैं उनको तो पता है सलमान खान की शादी, वो अभिषेक बच्चन की शादी हुई थी ना ऐश्वर्या राय से, तो वो उसी के को रिलेट करके मैं बताया हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जाके आप लोग देख लीजिएगा, या लिंक मैं यहाँ आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, ठीक है। देखिए इसके बाद आपका आता है, एक बार मैं ऐसे बता दे रहा हूँ कैसे है, ठीक है। आपको क्या करना है, तीन बॉटल लीजिए, अल्कोहल लीजिए, ठीक है। अल्कोहल को आपको पहचानना है कि one degree, two degree, three degree कौन सा है। तो one degree, two two degree, three degree पहचानने का तरीका यही है कि आप क्या करिए, उसमें जो लूकस का रिएजेंट था उसको आप मिला लीजिए, anhydrous Z N C L two मिलाएंगे और concentrate S C L, concentrate S C L और एनहाइड्रस Z N C L two के प्रेजेंस में हम लोग एच सी एल मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा, अगर टर्बिडिटी तुरंत आ जा रही है, जस्ट आ जा रही है, जैसे आप मिला रहे हैं तुरंत उसमें, या धुंधलापन, धुंधलापन, या जैसे आप क्या करते हैं पानी में आप थोड़ा सा दूध मिला दीजिए तो धुंधलापन आ जाता है ना, तो वैसे ही धुंधलापन जैसे आएगा तो क्या हो जाएगा, जैस जैसे आपने मिलाया तुरंत आया तो थ्री डिग्री, थ्री डिग्री अल्कोहल, और अगर जैसे आप दो से पाँच मिनट लग गया तो इसका मतलब टू डिग्री, और अगर आपको टाइम लग रहा है, लगभग आधे घंटे लग रहे हैं मिलाने के बाद, यही सेम वही प्रोसेस करना है। अगर मिलाने के बाद आपको टाइम लग रहा है आधे घंटे के आसपास तो वो क्या हो जाएगा, वन डिग्री अल्कोहल, ठीक है। तो ये तरीका है, आप डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, आप देख लीजिएगा, वहाँ से आपको मिल जाएगा। जिन जो लोग पढ़ चुके हैं तो उन, उनके लिए नहीं है, जो नहीं पढ़े हैं वो लोग जाके डिस्क्रिप्शन में देख लेंगे, मिल जाएगा आपको। इसके बाद आ, आ रहा है write the structure formula and its use of following polymer. तो पहला आपका आता है पॉलीस्टायरीन, पीएस लिखा है या पॉलीस्टायरीन, ठीक है। फिर इसके बाद आता है पीएमएमए, तीसरा आता है आपका Teflon, C F two C F two, nylon, फिर इसके बाद आता है बैकेलाइट, ठीक है। तो इसका स्ट्रक्चर पूछ रहा है और यूज पूछ रहा है, तो आपको स्ट्रक्चर बताना है। स्ट्रक्चर क्या क्या हो जाएगा, पहला पॉलीस्टायरीन का क्या हो जाएगा, पॉलीस्टायरीन का स्ट्रक्चर ये आपका यहाँ क्या हो जाएगा, सी एच टू, देखिए यहाँ पे आपका C H C S C H two हो जाएगा। फिर उसके बाद चाहे इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, यहाँ इसको यहाँ लगा दीजिए, इसको यहाँ एक दो तीन ये हो गया, यहाँ पे टू कर दो और इसको एन टाइम्स कर दो, तो ये क्या हो जाएगा, पॉलीस्टायरीन, ठीक है। चाहे इधर कर दो या इधर कर दो, कोई मत, कोई दिक्कत नहीं है, इधर भी सही है इधर भी सही है। आप इधर भी सी एच टू लिख सकते हो चाहे इधर लिख दो, दोनों की केस में सही ही है, ठीक है। तो ये आपका पॉलीस्टायरीन हो गया। इसका यूज क्या होता है, यूज लिखिएगा, food service polystyrene, polystyrene is used as food services like क्या क्या हो जाएगा, जैसे आपका जो छोटे छोटे पात्र आते हैं ना, फाइबर के भी आते हैं और आपका उसका भी प्लेट आता है, ट्रे आता है, ठीक है, रिजिड ट्रेज, फोम कप आता है, F O A M foam cup, ठीक है, प्लेट्स ई टी सी, इसका यूज ये है, ठीक है। फिर पी एम एम में आ जाइए, इसको क्या बोलते हैं, polymethyl meth acrylate, polymethyl meth acrylate, ठीक है, पॉलीमेथिल मेथ एक्राइलेट ये इसका फुल फॉर्म है पी एम एम ए का। और इसको यूज, इसका यूज क्या क्या है, पहले इसका स्ट्रक्चर हम लोग देख लेते हैं। स्ट्रक्चर क्या है, C H two C C H three C O O C H three, यहाँ एन हो जाएगा, ठीक है। ये इसका पी एम एम ए का स्ट्रक्चर है। स्ट्रक्चर आप ध्यान दीजिएगा, आता है एक नंबर का क्वेश्चन आता है, मतलब एक ये एक ये ऐसे करके आएगा। तो टोटल ये कितने, एक दो तीन चार पाँच, पाँच है, तो इसका मतलब आपका कितने नंबर का आया, पाँच नंबर का है। पाँच स्ट्रक्चर बनाए और उसका यूज लिखे, पाँच नंबर आपको मिल गया, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा, पॉलीमर है, जीओसी और पॉलीमर आपको दस नंबर देता है, तो ध्यान दीजिएगा दस नंबर इधर भी है और एक आध क्वेश्चन इधर भी कभी-कभी दे देता है। जैसे मान लीजिए एक और दे दिया है आपको पीवीसी और पीई पॉलीएथिलीन स्ट्रक्चर बनाना था, तो ये दस नंबर ये हो गया, बारह नंबर का आ गया, बारह नंबर का आ जा रहा है। तो आप ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल इस चैप्टर को आप छोड़ के मत जाइएगा।
इसके बाद आपका आता है, इसका यूज लिख लीजिए, पीएमएमए का यूज, पीएमएमए का यूज ये क्या है, सब्सटीट्यूटेड ग्लास बनाते हैं। PMMA is used as substituted, substituted क्या किया जाता है, सब्सटीट्यूट यूज किया जाता है फॉर ग्लास, फॉर ग्लास। और इससे एक और चीज़ बनाया जाता है यहाँ पे, ग्लास के साथ साथ ये आपका जो शटर प्रूफ विंडो होता है, या आप जैसे ऐसे बंद करते हैं ना, शटर जानते हैं ना आप लोग, शटर दुकानों में क्या होता है, ऐसे रात में बंद करके जाते हैं ना, तो वही शटर प्रूफ ग्लास या विंडो, शटर प्रूफ विंडो, ठीक है। इसके बाद आपका है टेफ्लॉन। टेफ्लॉन का फार्मूला क्या होगा, C F two C F two. Teflon का formula C F two C F two. और ये एन लगाना मत भूलिएगा क्योंकि ये सब आपके पॉलीमर हैं, ठीक है, मोनोमर की बात नहीं हो रही, सब पॉलीमर के बाद फॉर्म में आपको लिखना है। आप एन लगाना मत भूलिएगा, सफिक्स में एन नहीं लगाए तो गलत है आपका। अगर यहाँ एन नहीं लगाया, स्मार्ट मत बनिएगा, एन अगर नहीं लगाया है तो आपका गलत है। आप चिल्लाते रहिए कि सर हमने किया था, बहुत अच्छे से करके आए थे, गलत है, उसको कोई नहीं सही काट सकता। तो ये क्या हो जाएगा, C F two C F two. इसका यूज क्या हो जाएगा, यूज लिखिए, it is used for, it is use for non sticky utensil, non sticky utensil, non sticky utensil. उसमें क्या जैसे होता है ना, अगर आप चम्मच यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे कुछ कुछ लगा रहता है, तो उसमें लगा नहीं रहेगा, ठीक है, कुछ ऐसा नहीं लगा रहेगा, तो ये नॉन स्टिकी हो यूटेंसिल हो जाएगा। नायलॉन का देख लीजिए, नायलॉन का पहले स्ट्रक्चर आपको बनाना है, उसका यूज लिखना है। तो नायलॉन का स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, फोर टाइम इसको लिखेंगे, एक दो तीन चार, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, फिर इसके बाद हम लोग सिक्स टाइम लिखेंगे, यहाँ पे एन एच लिखेंगे, फिर इसके बाद सिक्स टाइम लिखेंगे, one two three four five six, one two three four five six, one two three four five six, फिर यहाँ क्या लिखेंगे, एन एच लिखेंगे, फिर इसके बाद ये बाहर कर दीजिए और यहाँ एन लगा दीजिए। ये क्या है, नायलॉन है। और इसका यूज क्या हो जाएगा, नायलॉन का यूज आपको पता है, क्लॉथिंग, शर्ट, शर्ट बना क्लॉथिंग में होता है, शर्ट्स हो गया, फिर या फिर रेनकोट हो गया। तो इस समय बरसात का मौसम भी चल रहा है तो रेनकोट की ज़रूरत भी पड़ती है, ठीक है। इसके बाद बैकेलाइट है, बैकेलाइट का स्ट्रक्चर बनाना है और इसके बाद बैकेलाइट का यूज बनाना, यूज लिखना है। तो बैकेलाइट का स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, ऐसे करिए, यहाँ सी एच टू लगाइए, फिर इसके बाद एक बेंजीन रिंग लगाइए, ऊपर ओ एच लगा दीजिए, फिर इसके बाद ये नीचे ऐसे ही यहाँ पे सी एच थ्री इसको मत सपोज करिए क्योंकि ये इसी में ही क्या बन रहा है और ढेर सारे जुड़े रहेंगे। फिर इसके बाद यहाँ सी एच टू, फिर एक बेंजीन रिंग, ऊपर अल्कोहल, फिर इसके बाद एक सी एच टू यहाँ ऐसे लगा दीजिए। फिर क्या है, benzene ring, O H, C H two, फिर क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक ये और यहाँ एन टाइम्स लिख दीजिएगा, थोड़ा जगह कम है, यहाँ एन स्मॉल में लिख दीजिएगा ज़रूर, ठीक है। सेम यही फार्मूला सब में लगेगा, ठीक है। इससे नहीं मतलब है कि यहाँ पे नीचे बना दिए, यहाँ भी ऊपर ही रहेगा, उससे बिल्कुल परेशान ना होइए। और यहाँ पे ये देखिए ओ एच ओ मत समझ लीजिएगा, ये इसका है, ठीक है। तो ये जल्दी से इसको नोट कर लीजिए। और इसका यूज क्या है, बटन बनाने के लिए होता है और घड़ी बनाने की जो हम लोगों के पास क्ला-, वॉच होता है, जो दीवार घड़ी होती है, तो वो उसी का बैकेलाइट का ही बनता है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे it is use as use for making clock clocks and buttons, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए जल्दी से। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, देखिए पहला कह रहा है write the short notes on glass. तो मैं ग्लास को आपको पहले ही बता दिया हूँ, ग्लास चैप्टर आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ढाई नंबर को आपको मिल जाएगा। और जियोलाइट मेथड, बायोगैस इमल्सन, इसमें से आपको ऑप्शन है, तो आप दो क्वेश्चन ऑलरेडी पहले ही कर लीजिए, तो आपको तीसरा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो कोई दो करना है आपको, ठीक है। तो दो मैंने पहले ही बता दिया, आप फंक्शनल ग्रुप टेस्ट कर लीजिए, और ये आपको लूकस टेस्ट या Victor Mayer test, इन्हीं दोनों में से कोई आएगा, कंफर्म क्वेश्चन है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो आपको बताया हूँ ये कर लीजिए, तीसरा आपको करने की ज़रूरत ही नहीं है। फिर इसके बाद आपका आता है चौथा क्वेश्चन, इसको लिखिए जल्दी से। हो गया। आपसे पूछ रहा है एम्ब्रिटल, कास्टिक एम्ब्रिटलमेंट। चौथा क्वेश्चन है आपका वाटर चैप्टर से है। फोर्थ क्वेश्चन है, आपसे पूछ रहा है कास्टिक एम्ब्रिटलमेंट। कास्टिक एम्ब्रिटलमेंट पूछ रहा है। फिर उसके बाद पूछ रहा है आपको write the structural formula of EBT and EDTA। फिर उसके बाद आपको numerical पूछ रहा है। तो पहले हम लोग कास्टिक एम्ब्रिटलमेंट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, फिर उसके बाद स्ट्रक्चर बनाते हैं ईडीटीए और ईबीटी का, फिर उसके बाद हम लोग numerical लगाते हैं। तो इसके बारे में इस, इसमें थोड़ा सा लिखना है, लिखिए कास्टिक एम्ब्रिटलमेंट Is caustic embrittlement is the corrosion of boiler, the corrosion of boiler, corrosion of boiler material caused by, caused by using highly, using highly alkaline water, highly alkaline, using highly alkaline water in the boiler. ठीक है, और इससे अभी एक साथ में पूरा इसको डिस्कस कर देते हैं। इसी में आगे लिखना है आपको, during the softening by soda lime method, during the softening by soda lime method, soda lime method, softened water contains, softened water, softened water contained residual sodium carbonate, residual sodium carbonate, sodium carbonate. This sodium carbonate decomposes, this sodium carbonate decomposes Decomposes to form sodium hydroxide, to form sodium hydroxide, to form sodium hydroxide and carbon dioxide, and carbon dioxide. ठीक है, तो इसकी रिएक्शन हम लोग लिख लेते हैं। सोडियम कार्बोनेट के साथ में एच टू ओ ऐड कराएंगे, N A two C O three plus H two O, ये क्या बनाएगा, ये आपका बनेगा सोडियम हाइड्रोक्साइड और C O two, two N A O H plus C O two. ठीक है, ये क्या बनाएगा, सोडियम कार्बोनेट हाइड्रोजन के साथ ट्रीट करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बना लेगा और सी ओ टू बनाएगा। तो यहाँ कास्टिक एम्ब्रिटलमेंट ये इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये इसमें आपसे पूछता है सो कास्टिक एम्ब्रिटलमेंट क्या होता है, तो caustic embrittlement is the corrosion of boiler material caused by using highly alkaline water in the boiler. या आप बोल सकते हैं हाईली एल्केलाइन का मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा आप बेसिक नेचर का हो। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे कास्टिक, क्योंकि आपका ये सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड है ना, ये आपका क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग बेस होता है ना। तो यहाँ पे क्या है देखिए, हाईली एल्केलाइन वाटर, या जैसे आप क्या करते हैं, मैं आपको एल्केंटी वाटर, एल्केंटी ऑफ वाटर का numerical वो करवाया था ना प्रैक्टिकल, तो उसमें क्या आया था, आ, हमने क्या किया था, एन ए ओ एच मिलाया था। एन ए ओ एच मिलाने से क्या हुआ था, वाटर की जो एल्केंटी थी वो बढ़ गई थी। तो यहाँ पे भी आपका उसी लिए यूज किया जा रहा है, जो आपका बॉयलर मटेरियल है उसको ये उसमें कोरोजन ना लगे, उसकी वजह से यहाँ पे क्या इसको यूज कर रहे हैं, highly alkaline water in the boiler. Boiler में हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, हाईली एल्केलाइन, या आप बोल सकते हो एन ए ओ एच यूज कर रहे हैं। During this obtaining by soda lime method, soda lime method में हम लोग, अ, जब ये करते हैं तो ये रिएक्शन आती है सोडियम कार्बोनेट और एच टू ओ मिलाने पे टू एन ए ओ एच और सी ओ टू बनता है। Water contained residual sodium carbonate, ये तो वही बताया है, सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट हो जाएगा और क्या हो जाएगा, वाटर हो जाएगा, तो ये क्या बनाएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड आ जाएगा। This sodium carbonate decomposes to form sodium hydroxide, तो ये डिकम्पोज होके क्या बना रहा है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है। इतना आपको लिखना है कास्टिक एम्ब्रिटलमेंट में, आपको ये एक नंबर मिलेगा, एक नंबर का है ये, क्योंकि एक नंबर ये हो जाएगा। फिर आपसे पूछा write the structure formula of E B T and E D T A. E B T और ई डी टी ए का स्ट्रक्चरल फार्मूला एक एक नंबर का हो गया, तीन नंबर का हो गया, और फिर उसके बाद दो नंबर का आपको numerical दे दिया है। ठीक है, क्योंकि numerical बड़ा आसान है, एक लाइन का numerical है। तो पहले मैं यहाँ पे अभी ई डी टी ए और ई बी टी का स्ट्रक्चर बना दे रहा हूँ, उसको देख लीजिए आप लोग। एक लास्ट बार ऐसे दो बेंजीन बना लीजिए ऊपर नीचे, ठीक है। बहुत लोग क्या करते हैं, सीधा सीधा बना देते हैं, गड़बड़ हो जाता है। दो बेंजीन ऐसे बनाया आपने, नीचे वाली बेंजीन के यहाँ पे S O O O minus N A plus, S O three minus N A plus, ठीक है। फिर यहाँ पे चाहे आप ऐसे बॉन्ड लगा के कर दीजिए, या बॉन्ड अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप ऐसे गोला भी लगा सकते हो, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हो। तो मैं, मुझे पता है कहाँ क्या लगना है, तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे बना दिया हमने, फिर उसके बाद ऐसे बना दिया, ऐसे बना दिया, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ क्या करिए, नाइट्रोजन, फिर नाइट्रोजन, फिर यहाँ पे एक बेंजीन रिंग फॉर्म करिए, फिर यहाँ इसके इससे एक बेंजीन रिंग फॉर्म करिए। यहाँ भी क्या हो जाएगा, ऐसे आप बना दीजिए, फिर यहाँ पे एक ये बना दीजिए। अब यहाँ पे देखिए, इस नाइट्रोजन से यहाँ देख रहे हैं तो इसके फर्स्ट पोजीशन पे यहाँ नीचे ओ एच लगा दीजिए, या आप यहाँ से देखेंगे तो इसका ये आर्थो पोजीशन होगा, एक ओ एच यहाँ इस नाइट्रोजन से देखेंगे तो इसके फर्स्ट पोजीशन पे ओ एच लगा दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे एक एन ओ टू लगा दीजिए, ये सिंगल बॉन्ड है, नहीं आप डबल बॉन्ड एज्यूम कर लीजिए, एन ओ टू लगा दीजिए। तो ये क्या आ गया, ये आपका ई बी टी का स्ट्रक्चर हुआ है। और ई डी टी ए का स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, देखिए ई डी टी ए पूछ रहा है तो आप ई डी टी ए लिखिएगा। बहुत लोग क्या करते हैं, ई डी टी ए ना लिख के आप लिख देते हैं डाइसोडियम साल्ट ऑफ ई डी टी ए। तो डाइसोडियम साल्ट दूसरा चीज़ है और ई डी टी ए दूसरा चीज़ है, तो आप जो बोला जाएगा वही चीज़ लिखिए। किसी किसी पेपर में डाइसोडियम साल्ट ऑफ ई डी टी ए पूछा तो डाइसोडियम साल्ट पूछ रहा है तो डाइसोडियम साल्ट करेंगे। पिछले बार पिछले पेपर में बहुत लोग गलत करके आए हैं, ई डी टी ए की जगह पे डाइसोडियम साल्ट ऑफ ई डी टी ए, इसी वजह से उनका एक नंबर और कट गया है। ये क्या हो जाएगा, C H two C H two N C H two C O O H C H two C O O H, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ क्या हो जाएगा, N C H two C O O H यहाँ क्या हो जाएगा, C H two C O O H, ठीक है। ये आपका क्या हो गया है, ये आपका ई डी टी ए का स्ट्रक्चर है। अगर आपसे गलती से पूछ ले रहा है डाई सोडियम आप di sodium salt of E D T A, तो आप यहाँ पे एक ऐसे देखिए, ऐसे ऐसे वाला जो गांव में डांस फेमस होता है ना, ऐसे ऐसे करके करते हैं या ऐसे ऐसे, तो वो चीज़ आपको क्या करना है, यहाँ पे चाहे इस पोजीशन पे आप क्या करिए, एक यहाँ पे सोडियम लगाइए, एक यहाँ पे लगाइए, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे इस वाले हाथ में, एक यहाँ एक यहाँ। और दूसरा क्या करिए, अगर यहाँ पे नहीं लगाने का आपका मन कर रहा है तो यहाँ लगा, यहाँ यहाँ लगा दो, जिसमें आप खुश हो जाओ वहाँ लगा दो। बस ये है कि पोजीशन उनका क्या होना, होना चाहिए, एंटी पोजीशन होना चाहिए या ट्रांस पोजीशन पे होना चाहिए। बट यहाँ पे ट्रांस हम लोग डिसाइड नहीं कर सकते, इसलिए क्योंकि यहाँ पे ट्रांस के लिए क्या होता है, आपका दो कार्बन के साथ में होना चाहिए और डबल बॉन्ड लगा होना चाहिए तब के केस में। यहाँ पे बस आप ये बोल सकते हो कि पोजीशन ट्रांस जैसे हो, ट्रांस नहीं होगा, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग इसका numerical लगाते हैं, फिर उसके बाद आपका आएगा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से, नोट करिए जल्दी इसको। हो गया, मिटाएं। देखिए आपसे numerical पूछ रहा है कि water sample contain 408 mg of C A S O four, calculate hardness in terms of calcium carbonate. तो हार्डनेस ऑफ वाटर आपसे पूछ रहा है, तो आप डिग्री ऑफ हार्डनेस पूछ रहा है आपसे। हार्डनेस पूछा है तो ये आप परेशान ना होइएगा, ये डिग्री ऑफ हार्डनेस ही पूछ रहा है। Degree of hardness equals to equals to क्या हो जाएगा, या mass of C A S O four लिख लीजिए, या वेट आप लिख सकते हैं, mass of H P S, hardness producing substance into यहाँ पे लिखेंगे, चाहे सी ई डब्ल्यू लिख लीजिए, chemical equivalent weight C E W of C A S O four C A C O three upon C E W of H P S. अब एच पी एस यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सी ए एस ओ फोर है, तो आप यहाँ इसकी जगह पे आप ये भी लिख सकते हैं, चाहे आप ये फार्मूला यूज करिए तो आपको सी ई डब्ल्यू निकालना पड़ेगा, chemical equivalent weight H P S into ये आप लिख सकते हैं molecular weight M W, molecular weight of C S O four C A C O three upon molecular weight of H P S. तो एच पी एस क्या है, सी ए एस ओ फोर है, तो एच पी एस की जगह पे आप C A S O four put करिएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मास ऑफ सी एच पी एस की वैल्यू दिया है four hundred eight M G into mass of C A C O three, mass of C A C O three calcium carbonate का क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका कैल्शियम कार्बोनेट का हंड्रेड, कैल्शियम का चालीस, कार्बन का बारह, ऑक्सीजन का सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस बारह साठ चालीस सौ, तो ये क्या हो गया hundred upon molecular weight of H P S. H P S का क्या हो जाएगा, सी ए एस ओ फोर है, तो सी ए एस ओ फोर का क्या हो जाएगा, कैल्शियम चालीस प्लस सल्फर बत्तीस प्लस ये कितना है सोलह चौके चौंसठ, तो ये क्या आ जाएगा वन थर्टी सिक्स। आप ऐड करके देख लीजिएगा। और सी ए सी ओ थ्री का कैल्शियम चालीस प्लस बारह प्लस सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस बारह साठ, ये टोटल कितना आ जाएगा हंड्रेड आ जाएगा। तो आप क्या करेंगे यहाँ पे वन थर्टी सिक्स पुट कर दीजिए, तो ये आपका क्या आ जाएगा वन थर्टी सिक्स, वन जा वन, ये थ्री टाइम्स करेंगे तो चार सौ आठ आ जाएगा। ये आया आपका थ्री हंड्रेड, ये एम जी पर लीटर या आप बोल सकते हो पी पी एम, ये थ्री हंड्रेड पी पी एम आया आपका, ठीक है। तो या डी ओ एच आप बोल सकते हो, डिग्री ऑफ हार्डनेस। तो आपसे देखिए दिमाग में आपकी ये रहना चाहिए कि हमसे पूछा क्या जा रहा है। अभी मान लीजिए इसी को, इसी क्वेश्चन से आपसे बोल दिया गया कि इसको डिग्री या डिग्री फ्रेंच में चेंज करिए या डिग्री क्लार्क में चेंज करिए, तो डिग्री फ्रेंच क्या होता है वो पॉइंट वन पी पी एम के बराबर होता है, और डिग्री क्लार्क क्या होता है point zero one, point zero seven P P M के बराबर होता है, और अगर एम जी पर लीटर तो वो एक एम जी पर लीटर एक पी पी एम के बराबर होता है। तो ये आपका छोटा सा क्वेश्चन आया था, बस आपको फार्मूला पता होना चाहिए, फार्मूला पता है तो आप आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से है, जल्दी से इसको नोट करिए। हो गया? आपसे कह रहा है, पहला पूछ रहा है write the Faraday law of electrolysis. तो ये जब आपको फैराडे लॉ आपको पढ़ा चुका हूँ, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। जो लोग नहीं देखे हैं, जो लोग पहले से देख चुके हैं उनको देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो नहीं देखे हैं उनके लिए बोल रहा हूँ। फिर उसके बाद कह रहा है calculate the E M F of the following cell and also write the cell reaction. तो मैं इसको क्लास में भी बहुत बार बताया हूँ, यहाँ, यहाँ भी एक बार फिर से बता रहा हूँ। क्वेश्चन दिया है सी आर से C R three plus point one M, ठीक है, और दूसरा दिया है एफ ई टू प्लस से पॉइंट जीरो वन एम, ये दिया है एफ ई। अब इसको बोल रहा है कि आप इसकी सेल रिएक्शन पहले हाफ सेल रिएक्शन लिखिए, फिर कंप्लीट सेल रिएक्शन भी लिखिए। फिर उसके बाद आपसे पूछ रहा है E M F of the following cell, E M F पूछ रहा है और आपको दिया है, इसमें मिसप्रिंट हो गया है क्वेश्चन में, तो मैं सही जो क्वेश्चन एग्जैक्ट सही है उसको मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। क्रोमियम इक्वल्स टू ये दिया है point minus point seven five और इसमें माइनस पॉइंट जीरो फाइव आ जा रहा है, जीरो सेवन फाइव दिया है और जीरो सेवन फाइव करने पे ये इसकी जो ई एम एफ की वैल्यू आएगी वो निगेटिव आ रही और कभी भी ई एम एफ की वैल्यू निगेटिव नहीं आती है, ठीक है। तो उस केस में ये जो क्वेश्चन आया था करेक्शन कराया नहीं गया था, मैं बोला, मैंने बोला था कि करेक्शन हो जाए लेकिन करेक्शन नहीं कराया गया, तो इसी वजह से कुछ बच्चों का नंबर थोड़ा कम आ गया, थोड़ा क्या मतलब ढाई नंबर कम आ गया, नहीं तो हाईएस्ट आपका फिफ्टी में से केमिस्ट्री में फोर्टी थ्री गया है।
और 43 इसलिए गया है क्योंकि थियरी पोर्शन भी आया था, तो थियरी आप थियरी करेंगे तो आपका नंबर कम ही आएगा। तो ये 43 पिछली बार हाईएस्ट गया है, 43 है, फिर उसके बाद कुछ लोगों का 41 है, कुछ लोगों का 49, 39 है, ठीक है। तो इस बार जा सकता है, अगर पेपर थियरेटिकल ज़्यादा नहीं आया तो पेपर बच्चों का नंबर ऐसे जा सकता है, 49 भी मिल सकता है, ठीक है। 49, 50 तो नहीं मिलेगा केमिस्ट्री में, लेकिन 49 मिल जाएगा, ठीक है। इस बार चांस है और आज मंगलवार भी है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चांस है तो आप मेहनत करिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए वैल्यू दिया है एफ ई टू प्लस से F E, F E two plus से एफ ई की वैल्यू दिया है आपको minus zero point five four five volt दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले सेल रिएक्शन लिखिए। सेल रिएक्शन लिखने के लिए हम लोग क्या करेंगे, क्रोमियम से chromium three plus plus three electron, फिर उसके बाद आप एफ ई से एफ ई टू प्लस से two electron plus F E, ये हो जाएगा। दोनों रिएक्शन में देखिए अभी यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बैलेंस नहीं है दोनों के केस में, तो हम लोग क्या करेंगे, इस वाली रिएक्शन में टू से मल्टीप्लाई कर दें, इस वाली रिएक्शन में थ्री से मल्टीप्लाई कर दें। जितने इलेक्ट्रॉन यहाँ पे हैं उसका मल्टीप्लिकेशन इधर, और जितने इलेक्ट्रॉन इसमें हैं उसका मल्टीप्लिकेशन उधर, मल्टीप्लाई करके हम लोग ऐड कर देंगे। तो ये क्या आ जाएगा, two C R plus three F E two plus plus six electron, ये क्या हो जाएगा, two C R three plus plus three F E plus six electron. Six electron ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, आप कट मत करिएगा। देखिए सिक्स इलेक्ट्रॉन आपको कट नहीं करना। तो यहाँ पे आपको क्या पता चल रहा है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आप कितना यूज कर रहे हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन। बहुत लोग क्या करेंगे, यही रख के आप आंसर निकाल देंगे, गलत आ जाएगा। इसीलिए मैं इसको बैलेंस करके बता रहा हूँ कि आप गलत मत करिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब हम लोग क्या निकालेंगे, ई not cell निकाल लीजिए। ई not cell क्या हो जाएगा, E naught cathode minus E naught anode, ठीक है। तो E naught cathode E naught cell कैसे निकालेंगे, ई not cathode को आप लिख सकते हो E naught right minus ई नॉट लेफ्ट ऐसे भी लिख सकते हो, या इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो, ई नॉट राइट साइड में क्या है, एफ ई टू प्लस से F E minus E naught C R three plus से सी आर, ठीक है। क्योंकि ये जो आप देखिए यहाँ से मत लिखने लगिए, यहाँ से लिखेंगे तो आप सी आर से सी आर थ्री प्लस रखेंगे और वैल्यू जो आपको दिया गया है आप गलत कर देंगे। यहाँ पे जो ये वैल्यू दिया हुआ है ये यहाँ पे लिखा जाएगा, ये Reduction पोटेंशियल में आपको लिखना है, आप oxidation में लिख देंगे तो इसकी वैल्यू पॉजिटिव आ जाएगी और आपकी वैल्यू जो आने लगेगी वो माइनस में आने लगेगी, जो कि गलत है। ई नॉट सेल, ये ई नॉट सेल क्या हो जाएगा, ई नॉट यहाँ देखिए, यहाँ एफ ई की कितनी वैल्यू है, minus point four five minus, और ये माइनस यहाँ पे है और माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा, प्लस पॉइंट सेवन फाइव। तो ये ई नॉट सेल की जो वैल्यू आई है ये आपका हो जाएगा पॉइंट थ्री जीरो वोल्ट, ठीक है। इसके बाद ये अभी हमने क्या किया, ई नॉट सेल निकाला, अब ई एम एफ निकालेंगे तो E M F equals to E cell बोलते हैं इसी को। ई सेल इक्वल्स टू क्या होता है, फ्रॉम Nernst Equation से E naught cell minus zero point zero five nine one log oxidation. Oxidation किसका हो रहा है, लॉग oxidation अपान Reduction. तो oxidation देखिए किसका हो रहा है, क्रोमियम का हो रहा है। यहाँ पे आप लिखिए C R three plus upon F E two plus. अगर आपने इतना तक करके छोड़ दिया, आपका क्वेश्चन इतने पे आपने वैल्यू वैल्यू पुट कर दिया, आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, रिएक्शन पे जाइए, जो हमने ये रिएक्शन कंप्लीट रिएक्शन लिखा है यहाँ पे जाइए। यहाँ पे देखिए क्रोमियम का स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट क्या है, थ्री है। या आप, आपको मैं बताया था लॉ ऑफ मास एक्शन से, the law of mass action में क्या बताया था, the rate of reaction is directly proportional to the product of concentration to the concentration of to the power of their stoichio power of their stoichiometric coefficient. तो वहाँ पे आपको क्या देखना है, जो यहाँ पे स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है ये कहाँ पे जाता था, पावर में जाता था। तो यहाँ पे भी आपका क्रोमियम के पावर में क्या जाएगा, टू, यहाँ पावर टू लिखिए। और एफ ई वाले में क्या है, थ्री है, तो यहाँ पावर थ्री लिखिए। अगर ये नहीं लिखिए तो आपका आंसर गलत आएगा और फिर उसके बाद कोई रोक नहीं सकता आपको जीरो मार्क्स, मतलब इस क्वेश्चन में जीरो मार्क्स पाने के लिए। अगर आपका numerical सही है तो पूरा नंबर, अगर numerical गलत तो पूरा नंबर गलत।
तो आप सोच समझ के करिएगा, प्रैक्टिस कर लीजिएगा। Nernst Equation वाला मैं इसके पहले मैं कराया हूँ, Nernst Equation का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, देख लीजिएगा। Nernst Equation और हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, फैराडे लॉ, ये तीन में से एक क्वेश्चन आना कंफर्म है। और फिर उसके बाद Nernst Equation का numerical तो कंफर्म है ही, उसको कोई नहीं रोक सकता। Zero point zero five nine one upon यहाँ पे एन होगा, ठीक है। अब एन की संख्या कितनी है, यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन आप यूज कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए सिक्स इलेक्ट्रॉन। अगर आप यहीं से करके आप ट्राई करने लगेंगे आपका गलत आ जाएगा। तो यहाँ पे आप या तो थ्री देखेंगे या फिर टू देखेंगे, तब के केस में गलत आ जाएगा। तो यहाँ पे आप सिक्स करिएगा। Number of electron used in the reaction कितना है, सिक्स है। और लॉग यहाँ पे क्रोमियम का कितना है, क्रोमियम का देखिए कंसंट्रेशन कितना दिया, zero point one. Zero point one को क्या, क्या लिख सकते हो, टेन के पावर माइनस वन, टेन के पावर माइनस वन का स्क्वायर अपान दूसरा क्या है, टेन के पावर माइनस टू है का क्यूब दिया, टेन के power minus two, zero point zero one. तो इसको आप सॉल्व करेंगे point three zero, zero point zero five nine one upon six into log. अब देखिए ये ऊपर चला जाएगा, यहाँ सिक्स आ जाएगा, यहाँ माइनस टू ऊपर ले जाओगे तो ये क्या हो जाएगा, लॉग टेन के power minus two plus six, तो ये फोर आ जाएगा। Point three zero minus zero point zero five nine one upon six log, यहाँ देखिए टेन के पावर फोर आ जाएगा और फोर क्या करेंगे, एक बार लिख दे रहे हैं। फिर इसके बाद आप क्या करेंगे, zero point three zero minus zero point zero five nine one upon six into M के पावर एन, लॉग एम के पावर, इसको फोर अच्छे से लिख देते हैं, लॉग एम के power n, n log m, तो ये क्या आ जाएगा, फोर हो जाएगा और लॉग टेन की वैल्यू वन हो जाएगी। यहाँ टू थ्री जा सिक्स और टू टू जा फोर, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये zero point three zero minus ये point, point one one, zero point one one eight two आएगा, बाई थ्री करेंगे तो ये आपका आ जाएगा ई सेल इक्वल्स टू, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका point three zero minus zero point zero three nine four, ये आपका आएगा zero point two six zero six, ये ई सेल की वैल्यू आएगी, ठीक है। ये वोल्ट आ जाएगा।
तो गड़बड़ मत करिएगा इसमें, ठीक है। क्वेश्चन आपका बहुत आसान, पेपर आसान रहता है, बस आप थोड़ा सा हड़बड़ी के चक्कर में गड़बड़ कर देते हैं। और आप लोग घड़ी वगैरह लगा के जाइएगा। पिछले सेमेस्टर में एक मेरा फेवरेट स्टूडेंट रहा है, अभिषेक तिवारी करके है लड़का, उसने हर पेपर में घड़ी लगा के गया और वहाँ टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाया, लेकिन उसके बावजूद भी उसका नंबर अच्छा आया है। अगर वो टाइम मैनेजमेंट उसका थर्टी फाइव नंबर आया था, अगर वो टाइम मैनेजमेंट उसका हो गया होता ना, तो वो मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ उसका फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन तो नहीं आता, क्योंकि एक क्वेश्चन गलत आया था, ये वाला क्वेश्चन गलत था। ये जो फोर्टी थ्री हाईएस्ट गया है, ये फोर्टी सेवन हाईएस्ट गया था मेरे हिसाब से, फोर्टी सेवन से कम नहीं आता उसका फिफ्टी में से, क्योंकि हर बच्चे के बारे में मुझे पता था कि कौन कितना अच्छा करता है, तो उसका फोर्टी सेवन से कम नहीं आता। और जब फोर्टी सेवन आ जाता तो उसका जो हाईएस्ट आपका वन सिक्सटी में से वन फोर्टी थ्री गया है, वन फोर्टी थ्री नंबर गया है वन सिक्सटी में से, तो ये रिकॉर्ड टूट जाता। पैंतीस ही है ना यहाँ पे, इसका पैंतीस या बारह नंबर जोड़ देते उसका वन थर्टी नाइन है। वन थर्टी नाइन में बारह अगर आप ऐड कर देंगे, नौ दो ग्यारह, तीन एक चार एक पाँच, एक सौ इक्यावन बटे एक सौ साठ, इतना नंबर आता, ठीक है। तो मैं बता रहा हूँ कि उसका बस इसी वजह से गड़बड़ हुआ है, बट पढ़ने में बहुत अच्छा, एकदम टैलेंटेड लड़का है, ठीक है। तो आप लोग भी टैलेंटेड हैं, इस बार अपना टैलेंट दिखाइएगा। ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये, ये मार्क्स आप रिकॉर्ड तोड़ के दिखाइएगा, ठीक है। नोट कर लीजिए इसको, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसको हटा दे रहा हूँ, नहीं आप इसी को भी नोट करने लगेंगे। जल्दी नोट करिए। हो गया? अरे बोल भी दो बेटा।
देखिए आपसे पूछ रहा है how, how will you determine high calorific value lower calorific value of the fuel by bomb calorimeter. तो बॉम्ब कैलोरीमीटर को मैं पढ़ा चुका हूँ, तो वहाँ से आप जाके देख लीजिएगा इसको। फिर उसके बाद आपको numerical दिया है, calculate the weight and volume of air required for combustion of three K G of carbon. ये आपका numerical ढाई नंबर का आया है। ये क्वेश्चन आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट है, कभी-कभी रिपीट हो जाता है, तो आपको वन थ्री के जी के जगह पे आपको वन के जी दे दिया जाएगा। ऐसे भी हो सकता है कि थ्री के जी के जगह, जगह पे आपको वन के जी दे दिया जाएगा। तो एक आपको बता दे रहा हूँ, उसी तरह आप उसको भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आप वाटर की रिएक्शन, कार्बन की रिएक्शन जो हम लोग कंबस्शन कराते थे ना, कंबस्शन की रिएक्शन कराते थे C plus O two C O two, solution में लिखिएगा C plus O two C O two हो जाएगा, ठीक है। ये हम लोग क्या करते थे कंबस्शन कराने के लिए इसका करते थे। तो ये कार्बन का कितना, ये कितना ग्राम होता है, कार्बन बारह ग्राम होता है ना। जब कार्बन बारह ग्राम है तो ये कितना एयर के कितने ग्राम से का, वो कर रहा है, तो ये सोलह दूनी बत्तीस ग्राम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या करेगा, ये ऐसे जैसे सोलह दूनी बत्तीस हो गया, तो आप यहाँ बत्तीस ग्राम लिखेंगे। तो यहाँ पे आप लिखेंगे बारह gram, since बारह gram of carbon needed to combust, since twelve gram needed to combust या दहन करने के लिए कितने, अ, एयर की रिक्वायर्ड होगी, ये कितना हो जाएगा बत्तीस ग्राम, ठीक है। ये बत्तीस ग्राम की ज़रूरत होगी। फिर एक ग्राम के लिए आप निकालेंगे, एक ग्राम के लिए निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, थर्टी टू अपान ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। जैसे आपको वाटर चैप्टर में जब मैं बता रहा था ना हार्डनेस ऑफ वाटर में, तो वहाँ पे भी आपको ये जब आपको बता रहा था कैलकुलेशन कैसे करते हैं, जैसे आपको बोल दिया गया कि पचास किलो आम का मूल्य इतना है, फिर आपसे पूछ लिया गया कि बीस किलो का निकालो, तो आप क्या करते हैं पचास किलो का निक-, लिख, लिखते हैं, फिर उसके बाद एक किलो का निकालते हैं, फिर बीस से मल्टीप्लाई करते हैं। सेम यहाँ भी है, ऐसे ही करना है, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग को कितना क्वेश्चन में हमको कितने का निकालना है, थ्री, थ्री के जी का निकालना है, ठीक है। थ्री के जी का निकालना है तो थ्री के जी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, तीन हज़ार ग्राम। तो ये हम लोग three thousand gram needed to combust O two equals to कितना हो जाएगा, बत्तीस बटे बारह इंटू थ्री थाउजेंड, ठीक है। तो ये इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका आ जाएगा आठ हज़ार ग्राम। इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका आ जाएगा आठ हज़ार ग्राम, ठीक है। फिर इसके बाद आप क्या करेंगे, ये तो हमने क्या किया, ऑक्सीजन का ले लिया। फिर जैसे आपको नाइट्रोजन का, इसमें एयर में क्या होगा, एयर में क्या होता है, नाइट्रोजन भी रहती है ना, पूरे वायुमंडल में आप देखते हैं एयर में क्या क्या पाया जाता है, नाइट्रोजन भी रहता है, ऑक्सीजन भी रहता है और कुछ अन्य भी गैसें रहती हैं, सी ओ टू भी रहती हैं। तो यहाँ पे जैसे नाइट्रोजन के लिए हम लोग लिखेंगे तो क्या लिखेंगे उसमें, एयर कंटेन्स सेवेंटी, पहले ये लिख लो, एयर कितना कंटेन करता है, एयर कंटेन्स सेवेंटी नाइन परसेंट या सेवेंटी एट मान के चलते हैं, तो सेवेंटी नाइन लगभग है, seventy nine percent nitrogen and twenty one percent oxygen, ठीक है। बाकी वो वन पॉइंट वन परसेंट में बहुत ज़्यादा उसका कोई योगदान नहीं रहता, तो हम लोग इसको सेवेंटी नाइन परसेंट लिख के चल रहे हैं बाई ऑक्सीजन बाई वॉल्यूम, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, अब इसमें देखिए हम लोग अलग अलग, जैसे ये सेवेंटी नाइन है और ये ट्वेंटी वन है, तो इसके केस में जैसे हम लोग वॉल्यूम मास रिलेशन लिखते हैं, फ्रॉम वॉल्यूम मास रिलेशन, जैसे आप ए एन टी पी पे आयतन लिखते हैं ना, वॉल्यूम मास रिलेशन, तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें आप लिखेंगे twenty two point four litre since बाईस दशमलव चार, सिंस बाईस दशमलव चार litre weight of O two at N T P, weight of O two at N T P, ये कितना हो जाएगा, ये आपको, आपको ओ टू की जो वेट होगी वो कितनी है, बत्तीस ग्राम है ना, ये यहाँ से देखिए ये बत्तीस ग्राम ओ टू का है, तो इसलिए वन का कर दीजिए, one litre weight of O two at N T P, तो ये क्या हो जाएगा, बत्तीस बटे बाईस दशमलव चार, ठीक। फिर इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, आपको जो वैल्यू दिया हुआ है इक्कीस लीटर के लिए, क्योंकि ये ओ टू कितना दिया है, ओ टू का परसेंट कितना दिया है, ट्वेंटी वन परसेंट, तो हम लोग ट्वेंटी वन परसेंट के लिए या आप ट्वेंटी वन लीटर के लिए निकाल लेंगे, इसलिए twenty one litre weight of O two at N T P क्या हो जाएगा, बत्तीस गुणे इक्कीस बटे बाईस दशमलव चार। तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ये आपका आ जाएगा नाइन्टी एट थर्टी ग्राम। इसको सॉल्व करोगे लगभग थर्टी ग्राम आ जाएगा, थर्टी ग्राम हो जाएगा। फिर इसके बाद जैसे हमने इसका निकाला है, इसी तरह हम लोग क्या करेंगे, नाइट्रोजन का निकाल लेंगे। तो नाइट्रोजन का जब निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, since twenty two point four litre weight of, यहाँ क्या करेंगे, एन टू लिखेंगे एट एन टी पी। ये कितना हो जाएगा, ये आपका एन टू का कितना होता है, ट्वेंटी एट, नाइट्रोजन का ट्वेंटी एट हो जाएगा, इसलिए वन के लिए निकाल लीजिए वन लीटर, तो ये क्या हो जाएगा, twenty eight point twenty eight upon twenty two point four हो जाएगा। इसलिए कितने के लिए निकालेंगे, सेवेंटी नाइन के लिए निकाल लेंगे। सेवेंटी नाइन लीटर के लिए हम लोग निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, twenty eight upon twenty two point four into seventy nine. इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका आ जाएगा ninety eight point seven five, ninety eight point seven five ये आपका क्या आया, ग्राम आया। ठीक है, इसको पहले नोट कर लीजिए अभी, क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा है। अभी ये किसके लिए हम लोग कर रहे हैं, वॉल्यूम के लिए कर रहे हैं, फिर उसके बाद मास के लिए कर रहे हैं, ठीक है, फिर उसके बाद हम लोग वॉल्यूम भी निकाल लेंगे। पहले इसको मास वाला कर लेते हैं। इसको जल्दी से नोट करिए, अभी इसी में और आगे है, क्योंकि ये पहले हमने क्या किया, ऑक्सीजन का निकाल लिया, नाइट्रोजन का निकाल लिया, फिर एक साथ दोनों का निकालेंगे। दोनों का निकालने के बाद फिर इस, उसका जितना वैल्यू आएगा उसको हम लोग लिखेंगे। फिर उसके बाद आपका आएगा उसका वॉल्यूम, वॉल्यूम निकालेंगे। इसको जल्दी से नोट करिए। हो गया, बोलिए। इसको ऊपर वाला मिटा दे रहा हूँ। अब टोटल वॉल्यूम, जैसे जो वॉल्यूम दिया है, ये टोटल किसका किसका हो जाएगा, एयर, जो एयर का हो जाएगा उसके लिए क्या करेंगे, वेट ऑफ एयर। तो एक ये हो गया है, ये एक ये हो गया, दोनों को ऐड करके कर लेंगे। तो यहाँ लिखिएगा weight of Air, weight of air of thirteen gram, weight of air of thirteen gram O two, तो ये कितना हो जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे, एयर के, एयर का कितना हो जाएगा, तो दोनों का जब ऐड कर देंगे तो एयर का कितना हो जाएगा, यहाँ तीस और ये अट्ठानबे, तीस और अट्ठानबे करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, one twenty eight point seven five gram, ठीक है। ये सिंस यहाँ पे लिखेंगे, since weight of air of thirty gram of O two इतना हो जाएगा, तो वन ग्राम के लिए निकालेंगे, तो वन ग्राम के लिए निकालेंगे तो ये तीस, तीस से डिवाइड हो जाएगा, वन ग्राम, या आप ऐसे लिख लीजिए weight of air of one gram of O two, तो ये क्या हो जाएगा, twenty one twenty eight point seven five upon क्या हो जाएगा, थर्टी। फिर उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, अब वहाँ पे हमारा कितना वैल्यू आया था, वहाँ पे जब शुरू शुरू में हमने सॉल्व किया था तो एट हज़ार ग्राम आया था ना, एट थाउजेंड ग्राम आया था। जब शुरू में सॉल्व किया था तो वहाँ पे आपका एट, एट थाउजेंड आया था ना, तो हम लोग क्या करेंगे एट थाउजेंड ग्राम के लिए यहाँ आप ऐसे लिखे weight of air of eight thousand gram of O two, ये क्या हो जाएगा, आप सीधे आप क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे one twenty eight point seven five upon thirty into eight thousand. तो इसको जब सॉल्व करेंगे, यहाँ जीरो से जीरो ये कैंसिल हो गया है, सॉल्व करेंगे तो ये आपका आ जाएगा answer twenty six thousand thirty four point three four, thirty four point three four K G आएगा, ठीक है। या ग्राम में चेंज करोगे तो यहाँ पे ये हट जाएगा, जीरो लग जाएगा, चौंतीस हज़ार तीन सौ चालीस ग्राम आ जाएगा। तो ये केजी में आया है, ठीक है। तो इतना आपको ज़रूरत है मास की। तो ये वेट ऑफ एयर का मास हो गया है। फिर इसके बाद हम लोग निकालेंगे वॉल्यूम। तो वॉल्यूम निकालने के लिए पहले इसको आप नोट कर लिए हो तो मैं इसको मिटा दे रहा हूँ, इसी में हो जाएगा आपका। ये समझ में आया है ना, जैसे मैं आपको बताया था सेम वही है कि वन के लिए पहले आपको बोला था ना कि पचास किलो निकालना है, तो पचास किलो का आपको पता रहेगा, एक किलो का निकाल दीजिए। फिर उसके बाद आप जितने का निकालना है, बीस किलो, बीस किलो का निकालना हो तो बीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए। सेम यही कर रहा हूँ, बिल्कुल कुछ चेंज नहीं कर रहा हूँ आपको। ये समझ लीजिए दो तीन का क्ला, दो तीन क्लास टू या थ्री का ही ये है कैलकुलेशन, एक एक नियम सब लोग पढ़े हो, ठीक है। इसको मिटा रहा हूँ।
इसके बाद आपका है आगे इसी में वॉल्यूम पूछ रहा है। वॉल्यूम निकालने के लिए क्या करेंगे हम लोग, देखिए कितना कितना आया है पहले, ये यहाँ पे ऐसे नहीं लिखेंगे इसको, ये वन नहीं लिखा, ये जैसे जैसे कोई नहीं ऊपर लिखा रहता है उसी का डैश दिया है कि हाँ सेम इसी तरह ऐसे ही है। आगे हम लोग लिखेंगे now twelve gram of carbon, now twelve gram carbon equals to thirty two gram of O two equals to कितना हो जाएगा, twenty two point four litre. ठीक है, अब इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले आप लिखेंगे बाईस दशमलव चार needed air for twelve gram of carbon, since कितने की आवश्यकता है, नीडेड, यहाँ पे लिखेंगे needed air for twelve gram of carbon equals to कितना हो जाएगा, बाईस दशमलव चार दिया है ना, ट्वेल्व ग्राम के लिए बाईस दशमलव चार लीटर आ गया। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, ये ट्वेल्व ग्राम के लिए था तो फिर हम लोग क्या करेंगे, थ्री थाउजेंड या थ्री के जी जैसे दिया था ना क्वेश्चन में आपको, तो three thousand needed air for three thousand gram of, ये क्या आ जाएगा, पहले आप वन के लिए निकाल लीजिए, वन ग्राम के लिए निकालिए, तो ये आ जाएगा बाईस दशमलव चार बटे बारह आ जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, needed air for three thousand gram of carbon, तो ये क्या हो जाएगा, बाईस दशमलव चार बटे बारह इंटू थ्री थाउजेंड। ठीक है, ये हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये आपका आ जाएगा छप्पन सौ लीटर, ये आ जाएगा आपका छप्पन सौ लीटर।
ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, 21 लीटर उस, जैसे आपको ऑक्सीजन की देखा जा रहा है ना, तो ऑक्सीजन का कितना होता है, ऑक्सीजन का भी बताया ना 21% था, तो उसका 21 लीटर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लिखेंगे सिंस, इसमें लिखेंगे सिंस percent twenty one percent present, कितना प्रेजेंट होगा, present 21 litre, 21 litre O two then air, तब एयर क्या हो जाएगा, एयर आपका क्या हो जाएगा 100 लीटर टोटल, क्योंकि आपको टोटल देखना है तो तब के केस में क्या हो जाएगा 100 लीटर हो जाएगा। और जब आप क्या करेंगे, प्रेजेंट 21 लीटर था तो 1 के लिए निकालेंगे, फिर 5600 लीटर के लिए निकालेंगे। प्रेजेंट या लिख दे रहा हूँ, प्रेजेंट 1 लीटर ओ टू, तो ये क्या हो जाएगा 100 अपान 21, तो ये कितना आएगा प्रेजेंट 5600 यहाँ आया है ना आपका, 5600 लीटर के लिए हम लोग निकालेंगे, तो 5600 litre then air equals to क्या हो जाएगा 100 अपान 21 इंटू 5600, तो ये आपका आ जाएगा छब्बीस हज़ार छः सौ छाछठ, ये आपका आ जाएगा छब्बीस हज़ार छः सौ छाछठ पॉइंट सिक्स लीटर, इतना आपको ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये आपका आ गया है, इतना आप लिखेंगे। ये आपका 2.5 नंबर का क्वेश्चन आया था, तो 1 के जी के लिए आएगा तो आप जहाँ जहाँ आपने क्या किया है 3000 लिखा है, वहाँ वहाँ क्या करेंगे 1000 आप कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा, जो आंसर आ जाएगा वही हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया है क्वेश्चन। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आपका, और फिर उसके बाद इसी में पूछा है आपको एनी टू पे आपको octane number, coal gas, explosive solubility product, मैं अभी इसके पहले वाली क्लास में मैं बोला हूँ सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट। फिर उसके बाद तीसरा आपका कह रहा है what are types of fuel, fuel कितने प्रकार के हैं, write the structural formula of the following. तो स्ट्रक्चर मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसको जल्दी से नोट कर लीजिए। हो गया है।
कह रहा है पहले आर डी एक्स का स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चरल फार्मूला केवल पूछ रहा है आर डी एक्स का, एच एम एक्स का, फिर उसके बाद ई डी टी ए का स्ट्रक्चर। आप देख लीजिए ई डी टी ए यहाँ पे दो बार आ गया है, E D T A, P B C और पी ई, पॉलीएथिलीन, ठीक है, इसको बोलते हैं पॉलीविनाइल क्लोराइड। स्ट्रक्चर आसान है सबका। देखिए आर डी एक्स का स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, पहले यहाँ एन लगाइए, एन लगाइए, एन लगाइए और सब में एन ओ टू जोड़ दीजिए। ये क्या हो गया है, आर डी एक्स का स्ट्रक्चर है, ठीक है। फिर उसके बाद एच एम एक्स का है, तो एच एम एक्स में क्या करना है, सी एच टू लिखिए, एन लिखिए, सी एच टू लिखिए, एन लिखिए, सी एच टू लिखिए, फिर इसके बाद एन लिखिए, फिर इसके बाद सी एच टू लिखिए, फिर यहाँ एन लिखिए, सी एच टू। अब यहाँ जितने एन लगे हैं वहाँ पे क्या करना है, आप एन ओ टू से जोड़ दीजिए, N O two, N O two, N O two, N O two. ये किसका है, ये एच एम एक्स का है, ये आर डी एक्स का स्ट्रक्चर है। यहाँ पे जगह नहीं है, मैं ई डी टी ए का इधर बता दे रहा हूँ। C H two bond C H two N C H two C O O H, यहाँ क्या हो जाएगा C H two C O O H, यहाँ क्या हो जाएगा एन हो जाएगा, फिर उसके बाद C H two C O O H, C H two C O O H, ठीक है, ये ई डी टी ए हो गया। फिर इसके बाद आपको बोल रहा है पॉलीविनाइल क्लोराइड, तो पॉलीविनाइल क्लोराइड का स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, बहुत ही आसान है। आप क्या करिए, यहाँ क्या करिए, पहले आप सी एच टू लिखिए, सी एच सी एल लिख दीजिए और यहाँ पे एन टाइम्स लगा दीजिए, C H two C H C L, ये क्या हो जाएगा, पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है। और दूसरा क्या है, पॉलीएथिलीन, तो पॉलीएथिलीन का क्या है, C H two C H two जोड़ दो और एन टाइम्स लगा दो यहाँ पे, ये पॉलीएथिलीन हो जाएगा। तो ये पेपर आपका हो गया है। देखिए पूरा पेपर मैं सॉल्व करा चुका हूँ। तो इससे आपको क्या लग रहा है, ये सब देखने के बाद आपको कॉन्फिडेंस थोड़ा बहुत आ जाएगा कि आप एक बार पेपर आप सॉल्व करके चले जाइए, आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा तो बताना, कॉन्फिडेंस बहुत आता है पेपर सॉल्व करने से। तो ये पेपर हो गया है, ये आपका 2022 का पेपर था, ठीक है। आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके बाद आपका नेक्स्ट पेपर जो होगा वो आपको एक तारीख को और एक की शाम को और दो के शाम को पेपर सॉल्व कराऊंगा। तो पेपर जब सॉल्व कराया जाए तो सभी लोग ज़रूर रहिएगा, नहीं आप अपना नुकसान करेंगे अगर कहीं उसी पेपर में से आ गया तो आप ये मत बोल पाइएगा कि अरे सर अगर देख लिए होते तो अच्छा होता, तो ये ना हो पाए, ठीक है। आपका ये पेपर हो गया, इसके बाद नेक्स्ट पेपर में हम लोग मिलते हैं। और जैसे नेक्स्ट पेपर के बीच में जो गैप रहेगा तो कुछ चीज़ें मैं आपको टॉपिक पढ़ा दूंगा, जैसे अभी वाटर का एक दो क्वेश्चन ऐसे जो आपके पेपर में आने की संभावना है तो उसको भी मैं नेक्स्ट लेक्चर में करा दूंगा, ठीक है। वाटर का भी और एक्सप्लोसिव चैप्टर का कुछ जैसे आर डी एक्स वगैरह हो गया, ये सब आता है। आर डी एक्स अभी तो मान लो इसमें स्ट्रक्चर बनाने के लिए बोल दिया, अभी उसमें बोल देगा यूज, तो आर डी एक्स वाला चैप्टर जो है explosive and propellant, R D X का मतलब ये है वहाँ पे क्या करना है, विस्फोट कराना है। तो हम लोग भी ये पेपर सॉल्व करने के बाद विस्फोट कर दिए हैं। तो आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो, अगर आपको अच्छा लगा हो तो सभी लोग, जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं अपने व्हाट्सएप पे और दोस्तों को, सभी लोगों को शेयर कर दीजिए। Thank you.